Welcome to gk prince academy. तो आप सभी का gk Prince academy में स्वागत है। और आज यानी कि 12 फरवरी को phase 3 का पेपर ख़त्म हो गया है और अब 15 फरवरी से phase 4 का जो है एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है। तो वो जो है 3 मार्च तक पेपर चलेगा उसका, ठीक है। तो ये वीडियो उन बच्चों के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है जिनका अभी एग्ज़ाम बाकी है, खासकर phase 4 एंड फेज़ 5 के बच्चों के लिए, ठीक है। तो इस वीडियो में हम phase 3 के जीके के सारे क्वेश्चन लेकर आए हैं और वीडियो थोड़ा लंबा है, लगभग 2 घंटे के आसपास का है, तो आपको वीडियो पूरा देखना है और वीडियो अगर लंबा लगे तो वीडियो की स्पीड को थोड़ा बढ़ा लेना, ठीक है, बट पूरा देखना, तभी इसका जो है एग्ज़ाम में फ़ायदा मिल पाएगा। और साथ ही साथ ये उन बच्चों के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है जिन्होंने group d का फॉर्म भरा हुआ है। इससे आने वाले group d के एग्जाम्स के क्वेश्चंस पता चल पाएंगे कि किस तरीके से क्वेश्चन रेलवे उठा रहा है, कहाँ से, ठीक है। तो आप लोग उस तरीके से तैयारी कर सकते हैं। और इसके पहले जो phase first and phase second के जो पेपर हो चुके हैं उसका भी मैंने एक एक वीडियो बनाया हुआ है, तो उसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग उसको भी वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर, शेयर करना मत भूलना, और जो लोग चैनल पर नए आए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाले दिनों में लेटेस्ट जो अपडेट है वो मिल सके, ठीक है। और ये सारे जो है वीडियो 100% ओरिजिनल हैं, जो बच्चों ने बताया वही क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप लोग ये मत कमेंट करिएगा कि ये ओरिजिनल नहीं है, इस तरीके से नहीं है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और अगर इसका आपको पीडीएफ चाहिए तो मैं जो है इसका पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर दे रहा हूँ, आप लोग वहाँ पर इसको ले सकते हैं, इसका पीडीएफ, ठीक है। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो ये phase 3 के क्वेश्चन है, आइए स्टार्ट करते हैं।
तो आज का पहला क्वेश्चन पूछा गया था, भारत में कुल कितने सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक हैं, ठीक है। तो ये टोटल बारह हैं भारत में सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक, ठीक है, पब्लिक सेक्टर। तो इस तरीके से क्वेश्चन आज का आया था। दूसरा क्वेश्चन आया था, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष का नाम। तो प्रथम महिला अध्यक्ष जो बनी थी उनका नाम था एनी बेसेंट, ठीक है। और अगर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष का नाम पूछा जाएगा तो सरोजनी नायडू होगी, ठीक है, सरोजनी नायडू, जो कि प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष बनी थी 1925 ईस्वी में ये बनी थी, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है। कांग्रेस से रिलेटेड बहुत क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, आप लोग कांग्रेस से संबंधित पढ़ के जाइएगा एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, खिलाफत आंदोलन के कारण पूछा गया था कि इसके कारण क्या थे। तो ये इसका कारण था ब्रिटिश सरकार द्वारा तुर्की साम्राज्य का विघटन करने का निश्चय कर लिया गया था, इसके कारण जो है खिलाफत आंदोलन की स्टार्टिंग हो गई थी, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, गांधी जी द्वारा नमक सत्याग्रह कब किया गया? तो गांधी जी द्वारा नमक सत्याग्रह जो है 1930 ईस्वी में किया गया था, 12 मार्च, ठीक है। 12 मार्च 1930 ईस्वी को नमक सत्याग्रह की शुरुआत गांधी जी द्वारा साबरमती, जो कि गुजरात में पड़ता है, वहाँ से स्टार्ट किया गया था, ठीक है। इसी को दांडी मार्च भी कहा जाता है। तो दोनों चीज़ें एक ही हैं, इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत के संविधान के नीति निर्देशक तत्व निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में है, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो ये अनुच्छेद जो नीति निर्देशक तत्व है अनुच्छेद 36 से लेकर अनुच्छेद 51 तक पड़ता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था निम्नलिखित में से किस पर महाभियोग प्रस्ताव नहीं लगाया जा सकता? तो इसमें जो है चार लोग हैं जो भारत के संविधान में इनका वर्णन नहीं है, इस पर महाभियोग प्रस्ताव नहीं लगाया जा सकता। उनमें से हैं प्रधानमंत्री हैं, उपराष्ट्रपति हैं, राज्यपाल हैं और मुख्यमंत्री। इन पर जो है महाभियोग का प्रस्ताव नहीं लगाया जा सकता क्योंकि ये इनके बारे में संविधान में वर्णन नहीं है, ठीक है। और बाकी सभी लोगों के ऊपर महाभियोग प्रस्ताव लगाया जा सकता है। तो इस तरीके से आपके याद रहे, इसमें से एक क्वेश्चन, इसमें से एक ऑप्शन दिया था उसमें तो प्रधानमंत्री का, जो कि ऑप्शन यही आंसर ए पार्ट सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि यूएनओ 2030 का मोटो क्या है, ठीक है, ध्येय क्या है उसका? तो इसका मोटो है 2030 का लीव नो वन बिहाइंड, ये इसका मोटो है यूएनओ दो हज़ार थर्टी ट्वेंटी थर्टी का, ठीक है। अब यूएनओ के बारे में आप लोग बहुत सारे क्वेश्चन पूछ रहे हैं, इसका हेडक्वार्टर है, स्टेब्लिशमेंट है, इसके इसमें मतलब अध्यक्ष कौन है, तो सारी चीज़ें आप लोग पढ़ के जाइएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था दिलवाड़ा जैन मंदिर, ठीक है, प्रसिद्ध दिलवाड़ा जैन मंदिर जो कहाँ पर स्थित है? माउंट आबू में स्थित है। माउंट आबू कहाँ पर है? राजस्थान में, ठीक है। अब दिलवाड़ा जो है इस तरीके से पूछा जा सकता है कि दिलवाड़ा मंदिर किस धर्म से संबंधित, तो जैन धर्म से संबंधित है, ये भी आपको याद रखना है। ये दोनों चीज़ें पूछी जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था जलियांवाला बाग हत्याकांड कांड है जो कब हुआ था? तो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को हुआ था और ये रिपीटेड क्वेश्चन इसके पहले भी पूछा गया है। तो रिपीटेड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं आप लोग जो है फर्स्ट शिफ्ट के सेकंड सॉरी फर्स्ट फेज के सेकंड फेज के इकट्ठे एक एक दो वीडियो मैंने प्रोवाइड कराया, तो आप लोग उसको देख लीजिए, दोनों का लिंक मैं जो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और वो बहुत ही हेल्पफुल होगा, ठीक है। Father of father of modern computer किसे कहा जाता है, ये क्वेश्चन आज के पेपर में आया था अट्ठाईस और एक फरवरी के। तो एलन ट्यूरिंग को जो है father of modern computer science कहा जाता है, तो इनका नाम याद रखना, ठीक है। वैसे कंप्यूटर का जनक किसे कहते हैं? तो चार्ल्स बैबेज को कहते हैं। भारत में लोकपाल लोकपाल बिल जो है प्रथम बार कब पेश किया गया संसद में? तो उन्नीस सौ अड़सठ में पेश किया गया था, ठीक है, और उन्नीस सौ उनहत्तर में उसे पास किया गया संसद द्वारा। तो ये दोनों चीज़ें आपको याद रखें, क्या पूछा जा रहा है एग्जाम में, पेश किया गया था या पास किया गया। अगर पेश पूछा जाएगा तो उन्नीस सौ अड़सठ हो जाएगा, पास किया गया था उन्नीस सौ उनहत्तर में। यंग बंगाल आंदोलन कब चलाया गया था? तो यंग बंगाल बंगाल आंदोलन जो है अट्ठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में चलाया गया था, इसकी शुरुआत की गई थी। तो ये चीज़ आज पूछा गया था। प्रकाश वर्ष जो है किसका मात्रक होता है? तो प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक होता है, ठीक है। एच I V virus से कौन सी बीमारी होती है? तो एड्स की बीमारी होती है, ठीक है। एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, इसका फुल फॉर्म बनता है, फुल फॉर्म भी पूछ लेते हैं। तो एच I V जो है एक वायरस का नाम है, उसकी उससे होने वाली बीमारी का नाम है एड्स। तो ये दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है। पूना समझौता किन किन के बीच हुआ था, यह क्वेश्चन आया था। तो पूना समझौता जो है वो महात्मा गांधी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बीच हुआ था और ये हुआ कब था? तो 24 सितंबर 1932 ईस्वी को। रिपीटेड क्वेश्चन इसके पहले भी ये पूछा गया है, ठीक है। तो ये चीज़ें याद रखनी है। नेशनल इनकम कौन जारी करता है? तो एनएसओ जारी करता है, केंद्रीय सांख्यिकीय संगठन जारी करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था उस प्रथम महिला आईपीएस का नाम क्या है जो जिसने साउथ पोल तक तैर कर गई थी, ठीक है, तैर कर पार किया था। तो ये उनका नाम था अपर्णा कुमार, ठीक है। अगर ऐसे प्रथम महिला आईपीएस नाम पूछा जाएगा तो उनका नाम हो जाएगा किरण बेदी। ये चीज़ें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो वो किसके अंडर काम करता है? तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो है हाई कोर्ट के अंडर काम करता है। तो ये आज के पेपर में पूछा गया था। प्रथम परमाणु परीक्षण जो है कहाँ पर है? रिपीटेड क्वेश्चन, इसके पहले भी पूछा जा चुका है क्वेश्चन, तीन बार रिपीट हुआ है, ये इस बार फिर आया है। पोखरण, ठीक है, पोखरण, पोखरण में प्रथम परमाणु परीक्षण हुआ था। तो पोखरण कहाँ पर है? राजस्थान में। और वहीं पर द्वितीय परमाणु परीक्षण भी किया गया था। दोनों परमाणु परीक्षण एक ही जगह किया गया था। तो प्रथम परमाणु परीक्षण जो है वो उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में किया गया था। उस समय इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी, ठीक है। और इसका कोड नेम रखा गया था स्माइलिंग बुद्धा। तो तीनों चीज़ें पूछे जा चुके हैं बारी बारी से, तो आप लोग उसको याद रखिएगा। दूसरा परमाणु परीक्षण हुआ था उन्नीस सौ अट्ठानबे ईस्वी में, उस समय भारत के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था किस विटामिन में ईस्ट पाया जाता है? तो ईस्ट जो है वो आ, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स में पाया जाता है, ठीक है, ईस्ट। तो ये इस तरीके से क्वेश्चन आया था, ईस्ट इस तरीके से लिखा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था दीफू दर्रा, दीफू दर्रा जो है किस राज्य में स्थित है? दीफू दर्रा अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। तो ये दर्रा के बारे में आप लोग पढ़ के जाइएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था विश्व प्रसन्नता सूचकांक जो है शुरुआत कब हुआ इसका? तो 2012 में शुरुआत किया गया था विश्व प्रसन्नता सूचकांक का, ठीक है, वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स का। भारत की सबसे बड़ी तेल कंपनी का नाम पूछा गया है तो सबसे बड़ी तेल कंपनी जो है वो ओ एन जी सी है, ठीक है। भारत में इंटरनेट की शुरुआत कब की गई? तो भारत में इंटरनेट की सर्वप्रथम शुरुआत उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में किया गया था, वो भी पंद्रह अगस्त के दिन, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में भारत में इंटरनेट की शुरुआत की गई थी, ठीक है। विश्व रेड क्रॉस डे कब मनाया जाता है? तो ये हर वर्ष आठ मई को मनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जो जिसको शॉर्ट फॉर्म में बी एस ई कहा जाता है कि शुरुआत कब की गया, कब किया गया? तो ये नौ जुलाई उन्नीस सौ पचहत्तर को, ठीक है, नौ जुलाई बी एस ई की शुरुआत जो किया गया है नौ जुलाई उन्नीस सौ पचहत्तर नहीं होगा, यहाँ पर नौ जुलाई उन्नीस अट्ठारह सौ पचहत्तर होगा, अट्ठारह सौ पचहत्तर, ठीक है, ये मिसप्रिंट था। तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की शुरुआत जो है आठ जुलाई नौ जुलाई अठारह सौ पचहत्तर को किया गया, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में ही है, ठीक है। ये चीज़ें आपको याद रखें। एलपीजी का फुल फॉर्म पूछा गया तो लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस होता है एलपीजी का फुल फॉर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था सबसे ज़्यादा गैस भंडारण किस देश के पास है? तो इस समय सबसे ज़्यादा गैस भंडारण जो है वो रूस के पास है, तो इसका आंसर रूस हो जाएगा। चंपारण सत्याग्रह जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट और रिपीटेड क्वेश्चन है, तो ये उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ सत्रह में आयोजन, क्या बोलते हैं इसको स्टार्ट किया गया चंपारण सत्याग्रह गांधी, महात्मा गांधी जी द्वारा। तो भारत में महात्मा गांधी का ये प्रथम सत्याग्रह था, ठीक है। तो ये, ये क्वेश्चन फेज फर्स्ट और फेज सेकंड दोनों में पूछा गया है, तो ये दोनों आपको याद रखना है। ऑस्ट्रेलियन ओपन के बारे में पूछा गया, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 में पुरुषों में सेकंड स्थान पर कौन था? तो सेकंड स्थान पर था डोमिनिक थीम, ठीक है, डोमिनिक थीम नाम इनका। तो ये जो है वो सेकंड स्थान पर थे। और विनर कौन था? तो विनर का नाम था नोवाक जोकोविक। नोवाक जोकोविक जो विनर थे और सेकंड स्थान पर डोमिनिक थीम। तो सेकंड स्थान वाला पूछा गया कौन थे, तो ये चीज़ें याद रखिए। बायोग्राफी ऑफ कल्पना चावला की बायोग्राफी पूछी गई है। रंगोली डिजाइन जो है किस शैली में होती है, ये क्वेश्चन आया था आज के पेपर में। तो महाराष्ट्र के क्षेत्र की प्रमुख शैली होती है ये, ठीक है, तो इसको देख के जाना। स्पोर्ट रिलेटेड एक क्वेश्चन आया था। तो ये था फर्स्ट शिफ्ट के अट्ठाईस एक फरवरी के क्वेश्चन। तो कुछ क्वेश्चन इकतीस जनवरी के हैं जिसका मैं वीडियो नहीं बना पाया, तो इसमें लाया, तो आप लोग इसको भी देख लीजिए। तो इकतीस जनवरी में क्वेश्चन पूछे गए थे। पहला क्वेश्चन आया था 2021 का कुंभ मेला कहाँ पर लगेगा? तो हरिद्वार में लगेगा। धूपगढ़ किसकी सबसे ऊंची चोटी है? तो धूपगढ़ जो है सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। तो ये ये क्वेश्चन इकतीस जनवरी के हैं, फर्स्ट एंड सेकंड शिफ्ट दोनों को मिला के, ठीक है। संगीत के बारे में किस वेद में उल्लेख है? तो संगीत के बारे में जो है साम वेद में उल्लेखित है, ठीक है। रानी पद्मावती कहाँ की रहने वाली थी? तो ये चित्तौड़गढ़ की रहने वाली थी, चित्तौड़गढ़ की रानी थी, ठीक है। कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष का नाम पूछा गया तो कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष का नाम बदरुद्दीन तैयब जी, ठीक है। कांग्रेस की स्थापना हुई थी अट्ठारह सौ पचासी ईस्वी में, इसके संस्थापक थे ए ओ ह्यूम, ए ओ ह्यूम, ये भी पूछा गया है क्वेश्चन, ठीक है। प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी। प्रथम महिला अध्यक्ष का नाम है एनी बेसेंट, जो कि आज के यानी कि एक फरवरी के पेपर में पूछा गया है, एनी बेसेंट नाम है। प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष का नाम है सरोजनी नायडू, जो कि 1925 ईस्वी में अध्यक्ष बनाई गई थी, ठीक है। बेलगांव अधिवेशन के कांग्रेस के अधिवेशन के बेलगांव अधिवेशन में अध्यक्ष कौन थे? तो महात्मा गांधी। एकमात्र अधिवेशन कांग्रेस की अध्यक्षता की थी महात्मा गांधी ने। तो यह क्वेश्चन बहुत पूछा गया एनटीपीसी में। रैम कौन सी डिवाइस है? तो रैम होता है इंटरनल स्टोरेज मेमोरी होती है, ठीक है। तो रैम यानी कि रैंडम एक्सेस मेमोरी, इसका फुल फॉर्म पूछ लिया जाता है, तो आप लोग इसका फुल फॉर्म भी याद रखिएगा। प्लांट को ऊर्जा में कहाँ से मिलती है? तो सनलाइट के द्वारा मिलती है प्लांट को ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था ग्रेफाइट की बैलेंसी, तो ग्रेफाइट जो हो कार्बन का अपरूप होता है, तो कार्बन की बैलेंसिंग चार होती है, तो ग्रेफाइट की भी चार होगी। डिजिटल इंडिया की शुरुआत कब हुई थी? तो डिजिटल इंडिया की शुरुआत जो हुआ था 2015 ईस्वी में किया गया था, ठीक है। एफ टी पी का फुल फॉर्म रिपीटेड क्वेश्चन है, इसके पहले भी पूछा जा चुका है। फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है। कौन सा तत्व लिक्विड फॉर्म में रहता है? तो ये जो है मरकरी यानी कि पारा इसे कहा जाता है, तो पारा या मरकरी ये लिक्विड फॉर्म में रहता है। हर्षचरित के लेखक का नाम क्या है? तो हर्षचरित के लेखक हैं बाण भट्ट, ठीक है। ढोल नृत्य जो है वो किस राज्य से संबंधित है? तो ढोल नृत्य नृत्य जो है राजस्थान राज्य से संबंधित है। भारत की सबसे लंबी सीमा रेखा किस देश के साथ बनाती है? तो ये बांग्लादेश के साथ सबसे लंबी सीमा रेखा बनती है, ठीक है। आज़ाद हिंद सरकार जो है इसकी गठन किसने किया था? सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद हिंद सरकार का गठन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो गंभीरा नृत्य, गंभीरा नृत्य जो है ये किस राज्य से संबंधित है? तो ये पश्चिम बंगाल राज्य से संबंधित है। डब्ल्यू एच ओ द्वारा किस राज्य को तंबाकू मुक्त घोषित किया गया? तो ये छत्तीसगढ़ राज्य को तंबाकू मुक्त घोषित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था इकतीस जनवरी को फेज थर्ड का पहला पेपर, भारत और बांग्लादेश के बीच भूमि विभाजन जो हुआ था वो किस संविधान संशोधन के द्वारा पारित किया गया? तो ये जो पारित हुआ था सौवां संविधान संशोधन हुआ था, ठीक है। तो आंसर इसका सौवां संविधान संशोधन हो जाएगा। नेक्स्ट पूछा क्वेश्चन पूछा गया आरबीआई के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो अमिताभ बच्चन है ब्रांड एम्बेसडर, ठीक है। और आरबीआई के बारे में बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं कि आरबीआई की स्थापना कब हुई थी, तो उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी के को हुई थी, ठीक है। आरबीआई के वर्तमान गवर्नर कौन है? तो शक्तिकांत दास हैं, जो कि ट्वेंटी फिफ्थ क्रम के ये गवर्नर हैं, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। संसद के अंग में कौन सा अंग नहीं आता? नेक्स्ट क्वेश्चन ये आया था, तो संसद के अंग में जो है विधान परिषद नहीं आता। संसद के अंग में राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति ये आते हैं तीनों, ठीक है। तो ये इस तरीके से क्वेश्चन आप लोग देख के जाइएगा। आईपीएल में 5000 रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज कौन है? तो वो सुरेश रैना है, ठीक है। बजट किस अनुच्छेद का वर्णन है में वर्णन है? तो अनुच्छेद 112 में बजट का वर्णन है, ठीक है। जीएसटी कौन से संविधान संशोधन से लागू एक जुलाई को लागू हुआ था? तो एक सौ एकवां संविधान संशोधन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था 2014 में महात्मा गांधी के जन्म दिवस पर कौन सी योजना स्टार्ट किया गया था? तो स्वच्छ भारत योजना स्टार्ट किया गया था, ठीक है। लावड़ी नृत्य जो है ये रिपीटेड क्वेश्चन है, महाराष्ट्र से संबंधित है और यह क्वेश्चन इसके पहले भी पूछा जा चुका है। आरबीआई के डिप्टी गवर्नर किसे अभी हाल ही में नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है एम राजेश्वर राव। चंद्रयान के बारे में पूछा गया था, चंद्रयान प्रथम तो लॉन्च, चंद्रयान प्रथम के बारे में पूछा गया तो इसकी लॉन्च डेट जो है वो 22 अक्टूबर 2008 को ये लॉन्च किया गया था और ये ऑपरेटेड हुआ था उनतीस अगस्त 2009 को, उनतीस अगस्त 2009 को, ठीक है। और क्वेश्चन में यही आया था कि ये ऑपरेटेड कब तक हुआ था, तो उनतीस अगस्त 2009 तक इसे ऑपरेट किया गया था, ठीक है। लॉन्च डेट इसका बहुत पूछा जाता है, तो ये 22 अक्टूबर 2008 को लॉन्च हुआ था, ठीक है। तो ये थे कुछ क्वेश्चन इकतीस जनवरी के first shift and first second के, ठीक है। इसके पहले एक फरवरी का डिस्क्राइब किया गया। तो अगर सेशन पसंद आएगा तो लाइक करिएगा, शेयर करिए अपने दोस्तों में, और नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। Thank you.
और एक फरवरी के शिफ्ट सेकंड के जीके के कितने क्वेश्चन पूछे गए, तो आइए स्टार्ट करते हैं। यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ है, ठीक है। आज के शिफ्ट फर्स्ट शिफ्ट सेकंड में ये क्वेश्चन पूछा गया कि यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो ये पड़ता है पेरिस में, ठीक है। पेरिस में पड़ता है, जो कि फ्रांस की राजधानी का नाम पेरिस, वहाँ पे यूनेस्को का हेडक्वार्टर पड़ता है। यूनेस्को से ये, ये अब ये लगभग लगभग हो सकता है कि चार या पाँच बार ये पाँचवीं बार शायद पूछा गया है ये क्वेश्चन, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बारे में क्वेश्चन हर बार बनता है। और इसकी स्टेब्लिश की बात करें, स्टेब्लिशमेंट की, तो ये 1945 ईस्वी में स्टेब्लिशमेंट हुआ था, ये भी बहुत बार पूछा जा चुका है एग्जाम में, ठीक है। इसके समय वर्तमान सेक्रेटरी जनरल उनका नाम है आद्रे अजूले, ठीक है। आद्रे अजूले जो है इसमें वर्तमान इसके सेक्रेटरी हैं, सेक्रेटरी जनरल हैं। तो ये चीज़ें आपको यूनेस्को के बारे में याद रखनी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, प्लासी के युद्ध के समय बंगाल का नवाब पूछा गया कि कौन था? तो नवाब सिराजुद्दौला था उस समय बंगाल का नवाब, जिस समय प्लासी का युद्ध हुआ था। प्लासी का युद्ध कब हुआ था ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हर बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो 23 जून सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी को प्लासी का युद्ध हुआ था, ठीक है। और बंगाल के नवाब जो थे सिराजुद्दौला और अंग्रेज की तरफ से रॉबर्ट क्लाइव था, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में युद्ध हुआ था। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन आया था, भारत छोड़ो आंदोलन कहाँ से शुरुआत हुआ, ठीक है। आज के पेपर में पूछा गया था तो ये मुंबई से स्टार्ट किया गया था। और भारत छोड़ो छोड़ो आंदोलन जो उन्नीस सौ बयालीस, नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को ये स्टार्ट किया गया था गांधी जी द्वारा, ठीक है। गांधी जी ने इसी में आ, करो या मरो का नारा दिया था, जो कि ये भी पूछा जा चुका है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पाँच जून को मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, वर्ल्ड लाइट डे कब मनाते हैं? तो सोलह मई को हर वर्ष मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, अढ़ाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया? तो अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो निर्माण जो है कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था, ठीक है। अजमेर में ये स्थित है अढ़ाई दिन का झोपड़ा। अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो है ये अजमेर में स्थित है। अजमेर कहाँ है? राजस्थान में, तो वहाँ पे ये स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन ने कहा था बुक से संबंधित ये विष्णु शर्मा की पुस्तक का नाम क्या है? तो विष्णु शर्मा की पुस्तक का नाम है पंचतंत्र, ठीक है, पंचतंत्र नाम है। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया था। ऑप्शन में तीन और बुक्स दी हुई थी, उनमें से बताना था कि विष्णु शर्मा की कौन सी पुस्तक है। इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था भारत रत्न 2014। देखिए भारत रत्न अब 2014 का पूछ रहा है किसे प्रदान किया गया, तो आप लोग लगभग पाँच या छः साल का लगभग करंट अफेयर, जो मोटा मोटा करंट अफेयर उसको देख के जाइएगा। तो 2014 में जो है सचिन तेंदुलकर को दिया गया था और दूसरा दिया था वैज्ञानिक professor C N R Rao को दिया गया। दो लोगों को भारत रत्न 2014 के अवार्ड से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था मोपला विद्रोह कहाँ पर हुआ? तो ये केरल में हुआ था और 1921 ईस्वी में हुआ था मोपला विद्रोह, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था मिड डे मील योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो ये 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी को मिड डे मील योजना की शुरुआत किया गया था। पूना समझौता संबंधित क्वेश्चन आया था कि ये कब हुआ था, तो 1932 में हुआ था। पूना समझौता भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है टॉपिक। पूना समझौता जो है ये गांधी जी और डॉक्टर अंबेडकर के बीच में ये हुआ था 1932 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि गांधी जी ने नाइटहुड की उपाधि जो है वो किस कारण वापस कर दी थी, ठीक, कारण बताना कि किस कारण से नाइटहुड की उपाधि वापस कर दिया था। तो ये जलियांवाला बाग हत्याकांड जो उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में हुआ था, घटित हुआ था, उसके उससे जो दुखी होकर गांधी जी ने नाइटहुड की उपाधि वापस कर दी थी। लोसांग उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? सिक्किम में मनाया जाता है लोसांग उत्सव। सचिन तेंदुलकर ने अपना जो है सौवां शतक किस टीम के खिलाफ बनाया था? तो सौवां शतक जो है सचिन तेंदुलकर ने बांग्लादेश की टीम के खिलाफ बनाया था 2012 में, और ये एशिया कप था, ठीक है। एशिया कप के चौथे मैच में जो है बांग्लादेश के खिलाफ सचिन तेंदुलकर ने अपना सौवां शतक पूरा किया था। तो ये चीज़ें थी जो सेकेंड शिफ्ट के एक फरवरी को पूछा गया था। अब देख लेते हैं इकतीस जनवरी के क्वेश्चंस का जो जितने भी क्वेश्चन इकतीस जनवरी में पूछे गए फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट के, तो सारे मैंने इस वीडियो में लिए, क्योंकि इसका मैंने जो इकतीस जनवरी को नहीं डाल पाया था वीडियो, तो आज देख लेते हैं इसके बारे में। तो इसमें क्वेश्चन पूछा गया था इकतीस जनवरी में कि 2021 का जो है कुंभ का मेला कहाँ लगेगा, तो हरिद्वार में लगेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था धूपगढ़ की सबसे ऊंची चोटी, धूपगढ़ कौन, कौन सी, धूपगढ़ किसकी सबसे ऊंची चोटी है पूछा गया। धूपगढ़ जो है सतपुड़ा की पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी है। संगीत के बारे में किस वेद में उल्लेख है, तो ये सामवेद जो है संगीत के बारे में उल्लेखित है। रानी पद्मावती कहाँ की रहने वाली थी, तो चित्तौड़गढ़ की रानी थी रानी पद्मावती। कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष का नाम पूछा गया तो बदरुद्दीन तैयब जी। कांग्रेस बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, खासकर रेलवे एग्जाम के लिए, क्योंकि इससे क्वेश्चन हर शिफ्ट में मिल रहा है। रैम कौन सी डिवाइस होती है, तो इंटरनल स्टोरेज मेमोरी होती है, ठीक है। रैम का पूरा नाम है random access memory. Next question आया था प्लांट को ऊर्जा कहाँ से, यानी कि पौधों को ऊर्जा कहाँ से मिलती है, तो सनलाइट से, सूर्य के प्रकाश से पौधों को ऊर्जा मिलता है। ग्रेफाइट की कार्बन में बैलेंसी कितनी होती है, तो ये तीन होता है, ठीक है। ये करेक्शन है थोड़ा, सुबह मैंने चार बताया था, तो ये तीन होता है कार्बन में ग्रेफाइट की बैलेंसी, ठीक है। डिजिटल इंडिया की शुरुआत 2015 में किया गया था। एफटीपी का फुल फॉर्म पूछा गया है, तो एफटीपी का फुल फॉर्म होता है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है। कौन सा तत्व लिक्विड फॉर्म में होता है, तो ये मरकरी होता है, मरकरी यानी कि पारा इसे कहा जाता है, तो इसमें कंफ्यूजन नहीं होना है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और रिपीट हो रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था हर्षचरित किताब किसने लिखी, तो बाणभट्ट ने लिखी थी, ठीक है। ढोला नृत्य जो है ये ढोला नृत्य गोवा से संबंधित, ये भी करेक्शन है, सुबह के पेपर में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था, तो इसका जो ढोला नृत्य है ये राजस्थान राज्य में है, ठीक है। ओ सॉरी राजस्थान बताया था, गोवा में है ढोला नृत्य जो गोवा से संबंधित है। भारत की सबसे लंबी सीमा किस देश के साथ मिलती है, तो बांग्लादेश के साथ मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आजाद हिंद सरकार जो का गठन किसने किया, तो ये सुभाष चंद्र बोस द्वारा किया गया था। गंभीरा नृत्य जो है ये पश्चिम बंगाल से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो डब्ल्यू एच ओ द्वारा जो किस राज्य को तंबाकू मुक्त घोषित किया गया, तो छत्तीसगढ़ को मुक्त घोषित किया गया, ठीक है। भारत और बांग्लादेश के बीच भूमि विभाजन किस संविधान संशोधन द्वारा पारित किया, तो ये सौवां संविधान संशोधन था, जिसमें भारत और भूमि भारत बांग्लादेश के बीच भूमि विभाजन का जो है पारित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था आरबीआई के ब्रांड एम्बेसडर कौन है, तो आरबीआई के ब्रांड एम्बेसडर इस समय अमिताभ बच्चन है, ठीक है। आरबीआई से रिलेटेड बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि आरबीआई की स्थापना, आरबीआई का मुख्यालय, आरबीआई का जो है इस समय गवर्नर कौन है, ये सारी चीज़ें पूछे जाती हैं, तो आप लोग आरबीआई से पढ़ के जाइएगा। संसद में कौन से अंग में नहीं आता, तो संसद के अंग में विधान परिषद नहीं दिया, ऑप्शन में विधान परिषद ही दिया था, इसके तीन ऑप्शन और थे, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, तो तीनों संसद के अंग होते हैं, जबकि विधान परिषद संसद का अंग नहीं होता है। आईपीएल में पाँच हजार रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज के कौन बने हैं, तो सुरेश रैना है, ठीक है। बजट किस अनुच्छेद में वर्णन है, बजट 112 में वर्णन, आज एक फरवरी और आज जो है बजट पेश किया गया है वो भी डिजिटल पेपरलेस बजट है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि पूछा जा सकता है एग्जाम में, ठीक है। जीएसटी कौन से संविधान संशोधन के तहत एक जुलाई को लागू होता है, एक सौ एकवां संविधान संशोधन हुआ था। 2014 में गांधी जी के जन्मदिन पर कौन सी योजना चलाई गई, तो स्वच्छ भारत योजना चलाई गई थी गांधी जी के जन्मदिन पर, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, लावड़ी नृत्य किस राज्य से संबंधित है? अब क्वेश्चन ये आया होगा कि महाराष्ट्र से संबंधित नृत्य कौन सा या लावड़ी नृत्य किस राज्य से संबंधित, दोनों एक एक लावड़ी नृत्य जो है महाराष्ट्र से संबंधित है। आरबीआई के डिप्टी गवर्नर के बारे में पूछा गया है, तो इस समय आरबीआई के डिप्टी गवर्नर बने हैं अभी हाल ही में एम राजेश्वर राव, ठीक है। आरबीआई के बारे में बहुत ही इंपॉर्टेंट, इसके बारे में सारी चीज़ें देख के जाना। इसकी स्थापना अप्रैल 1935 में हुई थी। इसके वर्तमान गवर्नर उनका नाम है शक्तिकांत दास, जो कि पच्चीसवें क्रम के गवर्नर है, ठीक है। चंद्रयान के बारे में पूछा गया था कि चंद्रयान की लॉन्चिंग डेट जो है ये तो 22 अक्टूबर 2008 को है, लेकिन एक्चुअली क्वेश्चन था कि चंद्रयान फर्स्ट जो है ऑपरेटेड कब तक किया गया था, ठीक है। तो ये उनतीस अगस्त जो है, उनतीस अगस्त 2009 तक ऑपरेट किया गया था, उनतीस अगस्त 2009 तक, ठीक है। ये चीज़ें पूछा गया था, तो ये याद रखना है। और इसका लॉन्च डेट जो तो 22 अक्टूबर 2008 है ही, तो ये भी याद रखना है। अरुणाचल प्रदेश और गुजरात के बीच समय अंतराल कितना होता है? तो ये दो घंटे का समय अंतराल होता है अरुणाचल से गुजरात के बीच, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, दुती चंद ने 100 मीटर रेस में ताज़ा रिकॉर्ड कितने टाइम में बनाया? तो 11.22 सेकंड में बनाया था, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट पहले कहाँ से कार्य करता था अपना? तो पार्लियामेंट हाउस से कार्य करता था। राष्ट्रीय जलमार्ग थ्री कहाँ पर स्थित है? तो ये केरल में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, ICC men's test player of the year किसको मिला है? तो ये अवार्ड जो है स्टीव स्मिथ को मिला है। अगला क्वेश्चन आया था, विजयनगर साम्राज्य कहाँ पर है? तो ये हम्पी में पड़ता है, हम्पी कहाँ? कर्नाटक में इसे वर्तमान में पड़ता है, ठीक है। तो विजयनगर साम्राज्य के बारे में पूछा गया था। राजीव गांधी खेल रत्न पाने वाले तीसरे प्लेयर के बारे में पूछा गया कौन बने हैं? तो ये रोहित शर्मा बने हैं। वित्तीय आपातकाल के बारे में पूछा गया कि किस अनुच्छेद में, तो ये अनुच्छेद 360 में वर्णन है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो अंतर्राज्य परिषद किस अनुच्छेद का वर्णन करता है? तो ये पूछा गया, तो ये जो है अनुच्छेद तीन सौ दो सौ तिरसठ में वर्णन है अंतर्राज्य परिषद का। तो ये चीज़ें थी जो इकतीस जनवरी से संबंधित क्वेश्चन थे। इसके पहले सेकंड शिफ्ट का एक फरवरी का वर्णन किया गया, डिस्क्रिप्शन किया गया। तो इतने सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं जो कि आप लोग देख ही सकते हैं कि रिपीटेड क्वेश्चन बहुत आ रहे हैं, जो कि फर्स्ट शिफ्ट में पूछे गए, वही सेकंड में, वो फर्स्ट फेज में पूछे गए और सेकंड फेज में, तो वही चीज़ें रिपीट हो रही हैं, कुछ थोड़ा सा अलग कर रहे हैं। तो आप लोग उस उस हिसाब से पढ़िएगा। अगर आपको फेज सेकंड का फेज सेकंड का जीके का क्वेश्चन एक वीडियो में चाहिए तो उसको मैं बनाया, उसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहां से उसको देख सकते हैं। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर, कर लीजिए, लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, ठीक है, और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। तो इसमें लगभग five hundred plus question, sorry seven hundred plus question है इसमें, तो जो कि आपके जीके के जितने भी अभी तक जो तेरह जनवरी से, सॉरी सोलह जनवरी से तीस जनवरी तक बीच में हुआ है PHASE-2 का पेपर, तो उसके सारे जीके के क्वेश्चन मैंने बनाए, तो आप लोग देख लीजिए। फेज फर्स्ट का एक वीडियो में मैंने प्रोवाइड कराया, तो उसको भी आप देख सकते हैं। जीके के 500 प्लस क्वेश्चन है उसमें, ठीक है, 500 प्लस क्वेश्चन है जीके के, तो वो भी देख सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट। तो फेज फर्स्ट और फेज सेकंड का दोनों का मैंने वीडियो एक वीडियो में प्रोवाइड करा दिया है, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट। आप लोग देखिएगा, उसको शेयर भी करिएगा, लाइक भी करिएगा, ठीक है। चलिए, तो ये है फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन। तो सबसे पहले हम लोग सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चंस को देखते हैं। तो यहाँ से सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन स्टार्ट हैं दो फरवरी के। तो क्वेश्चन पूछा गया था सेकंड शिफ्ट में कि डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है, तो डीएनए का फुल फॉर्म होता है डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड, ठीक है, इसका फुल फॉर्म बनता है, जो कि आज के सेकंड शिफ्ट में 2 फरवरी के पूछा गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था काजीरंगा नेशनल पार्क जो है ये किस वर्ष में यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है, तो ये जो है 1985 में शामिल किया गया था, ठीक है। अब ये काजीरंगा नेशनल पार्क जो है जो एक सींग गैंडे के लिए फेमस है, विश्व प्रसिद्ध है, तो इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको देख के जाएगा। नेक्स्ट आया था एनएसडीएल का फुल फॉर्म पूछा गया था, तो इसका फुल फॉर्म बनता है नेशनल सिक्योरिटीज डिपॉजिटरी लिमिटेड, ठीक है, इसका फुल फॉर्म बनता है। और इसका हेडक्वार्टर जो है वो पड़ता है मुंबई में, ठीक है, 1996 में ये स्टार्ट किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका पूछा गया था विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है, उसका नाम क्या है, तो नील नदी है विश्व की सबसे लंबी नदी का नाम, ठीक है। इसके बाद आया था विश्व का सबसे बड़ा जलप्रपात का नाम क्या है, तो उसका नाम है एंजल जलप्रपात, जो कि ये वेनेजुएला में पड़ता है, वेनेजुएला देश में एंजल जलप्रपात पड़ता है, जो कि विश्व का सबसे बड़ा लार्जेस्ट जल वाटरफॉल है, ठीक है। नील नदी की बात करें तो नील नदी की लंबाई है 4132 माइल्स, ठीक है। इसके बाद सेकंड विश्व की सबसे दूसरी सबसे लंबी नदी का नाम है अमेजन नदी, जो कि 4000 मील्स लंबी है। पेरू की राजधानी पूछा गया था, तो पेरू एक देश है, उसकी राजधानी है लीमा, ठीक है। ये क्वेश्चन आया था। ताना नदी किस देश में बहती है, तो दक्षिण अफ्रीका महाद्वीप में बहती है और ये कीनिया की सबसे लंबी नदी है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था विश्व का सबसे बड़ा चिड़ियाघर कहाँ पर स्थित है, सबसे बड़ा चिड़ियाघर पूछा गया है, तो ये दक्षिण अफ्रीका में स्थित है, ठीक है। प्रधानमंत्री आवास योजना की स्टार्टिंग डेट पूछी गई थी, तो ये 25 जून 2015 को स्टार्ट किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 मेंस डबल्स खिताब किसने जीता, तो राजीव राम एंड जो सैलिसबरी ने जीता था, ठीक है। ये दोनों डबल्स खिताब मेंस जीता ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 मेंस में। और इसके बाद अगर डिफीट मतलब ये किसको हराया था ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो हराने वाले का नाम है Max Purcell and Luke Saville, ठीक है। मैक्स पर्सेल दो व्यक्ति हैं एंड ल्यूक सेविल, तो ये दोनों आपको याद रखना है क्योंकि जीतने वाले का नाम पूछा गया तो हराने वाले का नाम भी पूछा जा सकता है, ठीक है, हारने वाले का नाम भी पूछा जा सकता है। और सुबह के शिफ्ट में आया था कि ऑस्ट्रेलियन ओपन से एक संबंधित ट्वेंटी ट्वेंटी से एक क्वेश्चन था सुबह के शिफ्ट में, तो अभी हम देखेंगे फर्स्ट शिफ्ट में, तो उसमें हम बात करेंगे, ठीक है। और अगर आप लोग को सेकंड फेज सेकंड के जीके के क्वेश्चन एक वीडियो में चाहे लगभग 700 प्लस क्वेश्चन है, तो उसको मैंने एक वीडियो में प्रोवाइड कराया, तो आप लोग उसको देख सकते हैं, उसका लिंक जो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। और फेज फर्स्ट का भी मैंने प्रोवाइड, तो दोनों का लिंक मैं दे दूंगा, आप लोग उसको देख लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। जो 16 जनवरी से लेकर और 30 जनवरी के बीच में जितने भी जीके क्वेश्चन मिले हैं, और उधर 28 दिसंबर से लेकर 13 जनवरी के बीच में जितने भी क्वेश्चन मिले हैं, तो सारे के सारे मैं एक वीडियो में प्रोवाइड करा हूँ, तो उसको आप लोग देखिएगा, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो राजस्थान के मुख्यमंत्री का नाम पूछा गया तो इसमें वर्तमान में अशोक गहलोत हैं राजस्थान के मुख्यमंत्री। अमीर खुसरो का जन्म स्थान पूछा गया तो पटियाली गांव जिला कासगंज, ठीक है, उत्तर प्रदेश में पड़ता है, तो यहाँ इनका जन्म स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हवा महल का निर्माण किसने कराया? रिपीटेड क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो हवा महल का निर्माण जो सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में महाराजा सवाई प्रताप सिंह द्वारा करवाया गया था और यह जयपुर में स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन अनुच्छेद तो 23 के बारे में पूछा गया था, तो यह संबंधित है मनुष्य के क्रय विक्रय और बेगार पर रोक लगाने से संबंधित से संबंधित ये अनुच्छेद तेईस संबंधित है, जो कि एक मूल अधिकार है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आया था 2018 फीफा वर्ल्ड कप का गोल्डन बूट, यहाँ पे बूट होगा, ठीक है, ये थोड़ा सा मिसप्रिंट है, गोल्डन बूट अवार्ड, ठीक है, golden boot award, golden boot award किसने जीता? तो ये जीता था हैरी केन ने, ठीक है। हैरी केन को गोल्डन बूट अवार्ड दिया गया था 2018 फीफा वर्ल्ड कप में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है स्किल्ड इंडिया डेवलपमेंट की शुरुआत कब किया गया? तो ये 15 जुलाई 2015 को किया गया, ठीक है। आलू में कौन सा अम्ल पाया जाता है, ये क्वेश्चन आया था। तो आलू में जो है फोलिक एसिड पाया जाता है, आलू में फोलिक एसिड पाया जाता है, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट प्रचुर मात्रा में आलू में होता है और फोलिक एसिड भी पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था युवा पे, ठीक है, ये युवा पे है, एक ऐप है और इसको किस बैंक द्वारा लॉन्च किया गया? तो ये एस बैंक द्वारा लॉन्च किया गया, ठीक है। दूध में पीलापन किसके कारण होता है? तो कैरोटीन के कारण होता है दूध में पीलापन। भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब किया गया? तो 9 अगस्त 1942 ईस्वी को भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो जापान की संसद का नाम पूछा गया तो जापान की संसद का नाम है डाइट। और जापान के आ, अगर राजधानी की बात करें तो ये जापान की राजधानी टोक्यो जो कि पूछा जा चुका है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था Nobel peace prize, Nobel peace prize जो है ये 2018 में किसे प्रदान किया गया था? तो 2018 में दो व्यक्तियों को दिया गया था, एक थे डेनिस मुकवेगे और दूसरा का नाम था नादिया मुराद। इन दोनों को नोजाल नोबेल पीस प्राइज 2018 प्रदान किया गया था। सीडीबी के नए डायरेक्टर का नाम क्या है? तो वी सत्य वेंकटा राव नाम है। सीडीबी के मुख्यालय जो है वो लखनऊ में है। तो ये पूछा गया था इसके डायरेक्टर जो अभी बने हाल ही में। अगला क्वेश्चन आया था हीलियम के खोजकर्ता का नाम पूछा गया था, तो हीलियम जो है खोजकर्ता Pierre Janssen and Norman Lockyer, दो लोग, दो वैज्ञानिकों लोगों ने मिलकर इसको हीलियम को खोजा था। तो इन दोनों के नाम आपको याद रखना। एएलओ का फुल फॉर्म पूछा गया था तो अर्थमेटिक, यहाँ पे अर्थमेटिक होता होगा, ठीक है, ये अर्थमेटिक होगा, अर्थमेटिक लॉजिक लॉजिक यूनिट, ठीक है, अर्थमेटिक मिसप्रिंट है थोड़ा सा, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होगा इसका फुल फॉर्म, ठीक है। ओईसीडी का मुख्यालय पूछा गया तो ओईसीडी का मुख्यालय होता है पेरिस। पेरिस कहाँ पे है? फ्रांस की राजधानी है Paris. Energy unit of cell क्या है? तो एटीपी है, ठीक है, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट इसका पूरा नाम बनता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, अंतरिक्ष में चलने वाला प्रथम अंतरिक्ष यात्री का नाम क्या है? तो वो यूरी गागरिन था। और ये कब चले थे? तो 1961 में, ठीक है, 1961 में ये वहाँ पे गए थे। तो ये पूछा गया था कि उनका नाम क्या है, तो नाम उनका पड़ता है यूरी गागरिन। तो ये था सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन। अब देखते हैं फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन का कि क्या क्या पूछा गया है, ठीक है। तो फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन को बात करते हैं तो यहाँ से है। तो इसमें क्वेश्चन पूछा गया था कि ओ एम आर में एम क्या है, ठीक है, एम का मान क्या होता है, एम क्या होता है ओ एम आर में, तो एम की एम को कहते हैं मार्क, ठीक है। इसका पूरा पूरा फॉर्म बनता है ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्निशन, तो इसमें एम जो आता है वो मार्क में आता है, ठीक है, यही क्वेश्चन आया था। नीति आयोग की शुरुआत कब किया गया? तो ये एक जनवरी 2015 को शुरुआत किया गया। और इसके वर्तमान सीईओ जो हैं उनका नाम है अमिताभ कांत, ठीक है। इसके अध्यक्ष होते हैं प्रधानमंत्री, भारत का प्रधानमंत्री अध्यक्ष होता है। तो इसमें वर्तमान में अगर अध्यक्ष की बात करें तो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसके अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था आईएमएफ, ठीक है, आईएमएफ एंड वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो दोनों का एक मैं पूछ लिया तो वाशिंगटन डीसी में दोनों का मुख्यालय, वाशिंगटन डीसी जो कि अमेरिका का राजधानी है, ठीक है, तो वहाँ पे इन दोनों का मुख्यालय स्थित है। अम्फान साइक्लोन के बारे में पूछा गया कि ये किस खाड़ी में आया था, कहाँ से उठा था, तो ये बंगाल की खाड़ी से शुरुआत हुआ था, ठीक है, और उड़ीसा राज्य को क्षति पहुँचाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात, शेयर्ड एटीएम जो है कौन सी टेक्नोलॉजी यूज करते हैं? तो एनएफएस टेक्नोलॉजी जो है वो उसको यूज करते हैं शेयर एटीएम, ठीक है। सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? रिपीटेड क्वेश्चन इसके पहले भी पूछा गया है, तो ये मुंडकोपनिषद से लिया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन की बात करें तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, देख लिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस बहुत ही इंपॉर्टेंट है रेलवे के लिए, इससे क्वेश्चन बन ही जाते हैं। तो कांग्रेस का इस बार प्रथम अधिवेशन पूछा गया कहाँ पर हुआ था, ये क्वेश्चन आया था, तो ये बॉम्बे में हुआ था। गोकुलदास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय है एक बॉम्बे में, वहीं पर इसका प्रथम अधिवेशन हुआ था, ठीक है। अब कांग्रेस की बात करें तो इससे बहुत सारे क्वेश्चन बने हैं अब तक पेपर में। तो इसके प्रथम अध्यक्ष की बात करें तो डब्ल्यू सी बनर्जी इसके प्रथम अध्यक्ष हैं, ठीक है। इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ पचासी ईस्वी में ए ओ ह्यूम द्वारा, ठीक है, ए ओ ह्यूम द्वारा इसके स्थापना किया गया था, ये भी पूछा गया है क्वेश्चन में, ठीक है। इसके प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष नाम था बदरुद्दीन तैयब जी, जो अभी कल के पेपर में पूछा गया है। बदरुद्दीन तैयब जी जो थे इनके प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे, ठीक है। और ये प्रथम अधिवेशन जब हुआ था तब यही डब्ल्यू सी बनर्जी ही थे, अठारह सौ पचासी में हुआ था बदरुद्दीन तैयब जी। पूना में होना था लेकिन इसको टाल दिया गया था, बॉम्बे में किया करवाया गया था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें और कांग्रेस से संबंधित जितने भी चीज़ें उसको पढ़ के जाइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु का नाम पूछा गया। देखिए कितना इजी क्वेश्चन पूछा गया है जो सभी लोग कर लिए होंगे। चाणक्य होता है, इनका तीन नाम है, विष्णुगुप्त भी कहा जाता है, कौटिल्य भी कहा जाता है। तो ऑप्शन में इसमें विष्णुगुप्त था, ठीक है, तो विष्णुगुप्त आप लोग टिक कर दीजिए, ठीक है, गुरु के नाम इसके, इनके प्रधानमंत्री भी थे नहीं। कान्हा नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? तो कान्हा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में और नेशनल पार्क है, ठीक है, बांधवगढ़ नेशनल पार्क है, कान्हा नेशनल पार्क है, पेंच नेशनल पार्क है, ठीक है, Sanjay Gandhi national, Sanjay national park है, ठीक है। तो सारे नेशनल पार्क जो है मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। पन्ना नेशनल पार्क है। अगला क्वेश्चन देखते हैं 2018 का फीफा वर्ल्ड कप, ठीक है, कहाँ पर हुआ? ये क्वेश्चन देखिए, ये भी इंपॉर्टेंट है। फीफा वर्ल्ड कप से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये रूस में हुआ था। विजेता कौन था इसमें, इसका 2018 तो फ्रांस, फ्रांस विजेता था, ठीक है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। और किसको हराया था? तो क्रोएशिया, क्रोएशिया को हरा के फ्रांस ने जीता था इस 2018 विश्व कप, फीफा वर्ल्ड कप, ठीक है। तो दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है, जीता कौन था, हारा कौन था फाइनल में, और कहाँ पर हुआ था। कोरल रीफ अधिकतर कहाँ पाई जाती है, ये क्वेश्चन आया तो कोरल रीफ अधिकतर जो है वो गल्फ ऑफ कच्छ में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है अनुच्छेद 18 में क्या वर्णन है, ठीक है, तो अनुच्छेद 18 में जो है वो उपाधियों का अंत का वर्णन है। ये चीज़ें पूछी गई थी, या तो ये पूछा है उपाधियों का अंत जो है किस अनुच्छेद के तहत वर्णित है, तो ये भी दोनों उल्टा करके पूछ भी पूछा जा सकता है। पंचायती राज से संबंधित अनुच्छेद पूछा गया है तो अनुच्छेद 243 के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं तो हॉर्नबिल त्यौहार, देखिए इंपॉर्टेंट है, ये तीन बार रिपीट हो चुका है। हॉर्नबिल त्यौहार किस राज्य में? तो नागालैंड राज्य में इस हॉर्नबिल त्यौहार मनाया जाता है। सोडा वाटर में कौन सी गैस पाई जाती है? तो कार्बन डाइऑक्साइड सोडा वाटर में पाई जाती है, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड, ये भी आपको याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गांधी शांति पुरस्कार 2018 का कुष्ठ रोग में किसे प्रदान किया? तो उनका नाम है योहेई सासाकावा। अब ये देखिए गांधी शांति पुरस्कार 2018, फीफा वर्ल्ड कप 2018, ठीक है, तो ये देखिए पुराना जो करंट अफेयर उसको पूछा जा रहा है, तो आप लोग उसको तैयार करके जाइएगा। पुराना जब 2017, 2018, 2019 और 2020, इतने सारे करंट अफेयर पढ़ के जाइएगा एग्जाम में। क्रिप्स मिशन ब्रिटेन के कौन से प्रधानमंत्री के समय आया था? तो विंस्टन चर्चिल थे उस समय प्रधानमंत्री ब्रिटेन के, जब क्रिप्स मिशन भारत आया था। और ये कब आया था? 30 मार्च 1942 ईस्वी को, ठीक है। ये भी पूछा जाता है कि ये कब आया था? 30 मार्च 1942 ईस्वी को क्रिप्स मिशन भारत आया था और उस समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री चर्चिल था, ठीक है। द्वितीय विश्व युद्ध भी चल रहा था 1942 में। 1942 में ही भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत किया था गांधी जी ने और उसमें उसने नारा दिया था गांधी जी ने, करो या मरो, अंग्रेजों भारत छोड़ो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना से पूछा गया कि ये शुरुआत कब हुआ, तो 12 सितंबर 2019 को ये शुरुआत किया गया, ठीक है। किसान योजना से संबंधित और है किसान विकास पत्र योजना की शुरुआत कब हुई, तो यह शुरुआत हुआ 2018 में, दिसंबर 2018 में किसान विकास पत्र योजना शुरुआत हुई। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना पूछा जाएगा तो 24 फरवरी 2019 को शुरुआत किया गया था। दोनों तीनों चीज़ें आपको याद रखनी है। योजनाओं से संबंधित तो क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, आप सारी की सारी योजनाएं 2014 से लेकर 2019 तक पढ़ के जाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, निम्न में से कौन आउटपुट डिवाइस नहीं है? ये क्वेश्चन आया तो आउटपुट डिवाइस नहीं है पूछा गया है, तो वह है स्कैनर, ठीक है। ऑप्शन में स्कैनर था तो स्कैनर आंसर सही हो जाएगा। स्कैनर आउटपुट डिवाइस नहीं होता, इनपुट इनपुट डिवाइस होता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्न में से किस विटामिन की कमी से जो है रतौंधी रोग होता है? तो रतौंधी रोग जो है विटामिन ए की कमी से होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा विटामिन ए, ठीक है।
ओलंपिक खेल में तैराकी में सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल किसने प्राप्त किया है? तो माइकल फेल्प्स हैं, ठीक है, जो अमेरिका से हैं और इन्हें सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल प्राप्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो भारत में सबसे पहला अंग्रेज किसके शासनकाल में आया था? तो जहांगीर के दरबार में आया था, उसका नाम था सर थॉमस रो, ठीक है, ये दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है, सबसे कम शहरीकृत वाला राज्य कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश है सबसे शहरी, सबसे कम शहरीकृत वाला राज्य। मरकरी को क्या कहा जाता है? तो क्विक सिल्वर कहा जाता है मरकरी को, ठीक है, मरकरी को क्विक सिल्वर भी कहते हैं, मरकरी यानी कि पारा। प्रिंटर की स्पीड किस में मापी जाती है? ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो प्रिंटर की स्पीड जो है वो पीपीएम में मापी जाती है, ठीक है, पेज पर मीटर पर मिनट, सॉरी। तो ये प्रिंटर की स्पीड की मापने का मात्रक है। अगला क्वेश्चन आता है, पारा का अयस्क क्या होता है? तो पारा का अयस्क को सिनेबार कहा जाता है और इसको फार्मूला होता है एच जी एस, ठीक है, इसको सिनेबार भी कहा जाता है। तो दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है। क्वेश्चन आज के पेपर में पूछा गया था फर्स्ट शिफ्ट में। काराकोरम दर्रा के बारे में पूछा गया था, तो कि ये कहाँ किसको जोड़ता है? तो जम्मू कश्मीर और चीन के, के बीच में काराकोरम दर्रा पड़ता है। इसका आंसर ये हो जाएगा। एक क्वेश्चन आया था कि first space centre, first space centre, ठीक है, ये पूछा गया था कि भारत में फर्स्ट स्पेस सेंटर कहाँ, कौन, नाम क्या है, उसका नाम पूछा गया था। फर्स्ट स्पेस सेंटर का नाम पूछा गया था, तो उसका नाम है विक्रम साराभाई, विक्रम साराभाई जो कि फर्स्ट स्पेस सेंटर है, ठीक है, विक्रम साराभाई, ये क्वेश्चन पूछा गया था। और ये कब इस्टेब्लिश हुआ था? उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में इस्टेब्लिश हो गया था। इसके बाद अगर देखा जाए तो इसरो की स्थापना कब हुई थी? तो इसरो की स्थापना जो है वो हुआ था उन्नीस सौ उनहत्तर में, बाद में हुआ था इसके, ठीक है, इसके पहले फर्स्ट स्पेस सेंटर बन गया था। तो उन्नीस सौ उनहत्तर में इसरो की स्थापना, फर्स्ट स्पेस सेंटर पूछा गया कब हुआ था, तो नाम क्या था? विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर नाम था उसका। तो ये चीज़ें कुछ थी जो, जो आपको याद रखना है और इससे संबंधित ये आज दो फरवरी के पेपर के क्वेश्चन थे जिसका मैंने डिस्कशन किया first shift and second shift के। और इसमें जो है करंट अफेयर आपको 2017 से लेकर 2020 तक सारे पढ़ के जाने, क्योंकि क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। और सेशन अगर पसंद आया तो लाइक करिएगा, शेयर करिए अपने दोस्तों में और सब्सक्राइब तो जरूर कर लीजिएगा। चलिए आज यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट दिन, तब तक thank you. पहले अगर सेशन पसंद आएगा तो लाइक करिएगा चैनल को, ठीक है, और सब्सक्राइब करिएगा और शेयर भी करिएगा वीडियो को। तो आज का पहले शिफ्ट का क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। पहले शिफ्ट का नहीं, पहले सबसे पहले सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन को एनालिसिस करेंगे, इसके बाद फर्स्ट शिफ्ट पर आते हैं। तो सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आया था कि पृथ्वी के बाहरी भाग को क्या कहा जाता है, ठीक है। तो पृथ्वी के बाहरी भाग को भू प्रॉपर्टी कहा जाता है, इसका आंसर भू प्रॉपर्टी हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था नेपाल की सीमा कितने राज्यों से लगती है, तो टोटल पाँच राज्यों से लगती है, ठीक है। इसका इस ये ये क्वेश्चन जो है मैंने पहले डिस्कशन किया हुआ है, तो जो देखे होगा उसका जो है क्वेश्चन है सही हो जाता। अब इसमें जो टोटल पांच राज्य उनके नाम जान लेते हैं, तो उत्तराखंड है, यूपी है, ठीक है, उत्तराखंड है और यूपी है, ठीक है, बिहार है, सिक्किम है और पश्चिम बंगाल है, ठीक है। तो ये इतने जो है पांच राज्य नेपाल की सीमा से लगते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, यूएनओ के अस्थायी अस्थायी सदस्यों की संख्या पूछी गई थी। तो यूएनओ के अस्थायी सदस्यों की संख्या टोटल दस है, जिनका कार्यकाल हर दो वर्ष होता है, ठीक है। और इसके अस्थायी सदस्यों की संख्या पाँच है। कंप्यूटर में एरो का निशान, जो तीर का निशान जो होता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहते हैं कर्सर, ठीक है। मॉनिटर को जो है वो क्या कहते हैं? तो मॉनिटर को एलईडी भी कहा जाता है, ऑप्शन में एलईडी था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, भारत के संगठन, भारत के संगठन का सदस्य किस संगठन का सदस्य नहीं, ठीक है। यहाँ पे जो है किस होगा, किस संगठन का सदस्य नहीं है? तो ये नाटो का संगठन, ऑप्शन में नाटो दिया था, तो नाटो के संगठन का सदस्य नहीं है। नाबार्ड का फुल फॉर्म पूछा गया तो नाबार्ड का फुल फॉर्म है National Bank for Agriculture and Rural Development, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना, इसका एक एक अक्षर का अलग अलग पूछा जा सकता है। National Bank for Agriculture and Rural Development इसका फुल फॉर्म आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, नीति आयोग के पहले चेयरमैन का नाम पूछा गया, तो नीति आयोग के पहले चेयरमैन जो है प्रधानमंत्री ही होते हैं, तो उसमें प्रधानमंत्री जो थे नरेंद्र मोदी थे, तो वही पहले चेयरमैन भी बने थे। इस समय इसके सीईओ हैं अमिताभ कांत, तो ये भी याद रखना है। योजना आयोग के बारे में पूछा गया कि ये कब समाप्त किया गया था, तो ये समाप्त किया था तेरह अगस्त दो हज़ार चौदह को, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, सिविल सर्विसेज डे कब मनाया जाता है हर वर्ष? तो ये मनाते हैं हर वर्ष इक्कीस अप्रैल को। सबसे कम उम्र की नोबेल पुरस्कार विजेता का क्या नाम है? तो मलाला यूसुफजई का, ठीक है। इनका नाम है मलाला यूसुफजई, जो कि ये सबसे कम उम्र की नोबेल पुरस्कार विजेता हैं और ये पाकिस्तान से संबंधित हैं, ठीक है। इन्हें दो हज़ार चौदह में शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया था और इनके साथ में भारत के कैलाश सत्यार्थी को भी दिया गया था। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी चाहिए। असहयोग आंदोलन क्यों समाप्त किया गया था? तो इसका एक कारण था चौरी चौरा कांड, ठीक है। चौरी चौरा कांड जो कि गोरखपुर में घटित हुआ था, तो उसके कारण गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को समाप्त कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, आकाश नीला रंग जो होता है वो किसके कारण होता है? तो कम तरंग दैर्घ्य के कारण नीले रंग का प्रकीर्णन सबसे ज़्यादा हो जाता है, इसलिए नीला नीला दिखाई देता है, ठीक है। राष्ट्रपति की सलाह किस अनुच्छेद में वर्णन है? तो राष्ट्रपति की सलाह देखिए अनुच्छेद अठहत्तर में वर्णन है। अब ये देखिए फिर राष्ट्रपति से संबंधित पूछा गया है, तो आप लोग राष्ट्रपति से संबंधित जितने भी अनुच्छेद हैं वो पढ़ के जाइए। मुरुदेश्वर मंदिर पूछा गया कहाँ पर स्थित है? तो कर्नाटक में स्थित है। गंगा एक्शन प्लान के बारे में पूछा गया कि इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, तो इसका था गंगा की जल की गुणवत्ता में सुधार करना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, दांत के डॉक्टर जो है किस दर्पण का इस्तेमाल करते हैं? तो अवतल दर्पण का इस्तेमाल करते हैं। Early history of India book के लेखक का क्या नाम है? तो विंसेंट आर्थर स्मिथ नाम है इनका, ठीक है। अगला क्वेश्चन आया था, जीएसटी किस समिति की रिपोर्ट ने लागू किया था? तो ये चयन समिति की रिपोर्ट थी, उसने लागू किया था, ठीक है। फेम टू योजना से रिलेटेड क्वेश्चन आता है, एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं पता, आप लोग इसको पढ़ के जाइएगा, ठीक है। तो ये थे सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन। अब देखते हैं फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन का जो पूछा गया है तीन फरवरी के, ठीक है। अगर सेशन पसंद आया तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को, ठीक है। शेयर तो जरूर करिएगा अपने दोस्तों में।
तो पहले शिफ्ट के क्वेश्चन आया था अभिज्ञान शाकुंतलम के शकुंतला जो थे उनके बेटे का क्या नाम था, ठीक है। अभी आपका इसमें जो बेटा था उनका नाम था भरत, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आया था। केरल का नृत्य पूछा गया है कि कौन सा है निम्नलिखित में, तो मोहिनी अट्टम जो केरल का लोक नृत्य है। इसका एक और है कथकली जो पूछा जाता है, दोनों नृत्य जो है इसके बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ऑपरेशन विजय किससे संबंधित, तो कारगिल युद्ध से संबंधित है ऑपरेशन विजय, ठीक है। सबसे ज़्यादा न्यूक्लियर पावर प्लांट किस देश के पास स्थित है, तो अमेरिका के पास है। नॉस्कॉम का फुल फॉर्म आया था तो national association of software and services company जो होता है इसका फुल फॉर्म। पानीपत का प्रथम युद्ध के बारे में पूछा गया था क्वेश्चन, तो ये प्रथम युद्ध होता, हुआ था 1526 ईस्वी में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, ठीक है। प्रथम परमाणु परीक्षण भारत में कब किया गया था, तो उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में किया गया था पोखरण में। पोखरण कहाँ है, राजस्थान में, ठीक है। और इसका कोड नेम रखा गया था स्माइलिंग बुद्धा, और उसमें भारत की प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी, ठीक है। अब सेकंड परमाणु परीक्षण कब किया तो पोखरण में ही किया गया था, उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी में किया गया था, और उस समय भारत के प्रधानमंत्री थे श्री अटल बिहारी वाजपेयी, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी चाहिए। बारदौली सत्याग्रह के बारे में देखिए रिपीटेड क्वेश्चन आ गया, तो उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में घटित हुआ था, ठीक है। इसी की इसी बारदौली सत्याग्रह से ही सरदार वल्लभ भाई पटेल को बारदौली की महिलाओं ने इन्हें सरदार की उपाधि दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट कहाँ पर स्थित है, तो तमिलनाडु में स्थित है, ठीक है। आंसर इसका तमिलनाडु हो जाएगा। सभी ने अवज्ञा आंदोलन के साथ कौन सा आंदोलन शुरुआत किया था, नमक सत्याग्रह 1930 ईस्वी में 12 मार्च को शुरुआत किया गया था। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो यूएनओ का <clears throat> एक सौ तिरानवेवां सदस्य देश कौन सा है, तो साउथ सूडान है उसका नाम, ठीक है। एनजीटी स्टेब्लिशमेंट पूछा गया तो 2010 में स्टेब्लिशमेंट हुआ था। एनजीटी का फुल फॉर्म बनता है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था करंट सीईसी, करंट सीईसी यानी कि मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है, सुनील अरोड़ा है, ठीक है। रविंद्रनाथ टैगोर दो, साहित्य पुरस्कार 2019 किसे प्रदान किया गया, यह क्वेश्चन आया तो रा, राणा दास गुप्ता को प्रदान किया गया। अगर 2020 की पूछा जाए तो राज कमल झा को दिया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आया था बॉक्सिंग में छह बार गोल्ड मेडल जीतने वाली पहले भारतीय का सॉरी भारतीय का क्या नाम है, तो मैरी कॉम नाम है, ठीक है। भारत पाकिस्तान की सीमा रेखा का नाम पूछा गया था तो रेड क्लिफ रेखा उसे कहा जाता है। अगला क्वेश्चन आया था पश्चिमी तट को और किस नाम से जाना जाता है, तो पश्चिमी तट पर कोंकण तट कहा जाता है, ये बंगा महाराष्ट्र से गोवा तक है, ठीक है। ओरछा जिसे यूनेस्को ने शामिल किया है किस राज्य से संबंधित, तो मध्य प्रदेश से संबंधित है ओरछा। दिसंबर 2020 में आईसीसी के दशक का बेस्ट मेल क्रिकेटर अवार्ड किसे प्रदान किया, तो विराट कोहली को दिया गया। विराट कोहली भारतीय क्रिकेट टीम के कैप्टन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आया था बंगाल गजट क्या है, तो बंगाल गजट जो है भारत पहला अंग्रेजी समाचार पत्र है, ठीक है। समानता का अधिकार किस अनुच्छेद में वर्णन है, तो समानता का अनुच्छेद अनुच्छेद चौदह से अट्ठारह तक है, ठीक है। मलेरिया का पहला टीका किसने बनाया था, जीएसके ने बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया ग्रेफाइट किस राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, तो ग्रेफाइट जो है अरुणाचल प्रदेश में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। अरुणा का नाम दफा यानी कि नाम दफा नेशनल पार्क जो है अरुणाचल में है। अक्टूबर 2020 तक गोवा का मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो प्रमोद सावंत नाम है गोवा के मुख्यमंत्री का, ठीक है। आरबीआई के पहले गवर्नर का, भारतीय गवर्नर का नाम पूछा गया तो आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर का नाम था सी डी देशमुख, ठीक है। आरबीआई की स्थापना उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में की गई थी। आरबीआई का राष्ट्रीयकरण एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को किया गया था। आरबीआई के वर्तमान गवर्नर उनका नाम है शक्तिकांत दास, जो कि पच्चीसवें क्रम के गवर्नर हैं। ईस्ट इंडियन सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? दादा भाई नौरोजी ने किया था, ठीक है। पूर्वोत्तर की मीठे पानी की सबसे बड़ी झील का क्या नाम है? तो लोकटक झील है उसका नाम, ठीक है। पूर्वोत्तर में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है लोकटक झील। किसान सम्मान निधि योजना में कितने रुपए दिया जाता है सालाना? तो सालाना दिया जाता है छः हज़ार रुपये। The little balance किताब के लेखक का क्या नाम है? तो द लिटिल बैलेंस किताब के लेखक का नाम है गैलीलियो गैलीली, ठीक है। इनका आंसर हो जाएगा गैलीलियो गैलीली। ई सिगरेट पर सबसे पहले किस राज्य ने प्रतिबंध लगाया था? राजस्थान सरकार ने लगाया था, तो आंसर इसका राजस्थान हो जाएगा। क्वेश्चन पूछा गया, और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ मैं डिस्क्रिप्शन लिंक में जो है डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगा टेलीग्राम का, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग सेकंड शिफ्ट की बात करते हैं। तो सेकंड शिफ्ट के पेपर में पूछा गया था चार फरवरी के, सार्क का फॉर्मेशन कहाँ पर हुआ? तो सार्क जो एक संगठन है, संस्था है, तो इस स्थापना जो हुई थी बांग्लादेश में हुई थी, ठीक है। और ये कब हुआ था? तो 8 दिसंबर उन्नीस सौ पचासी ईस्वी को इसकी स्थापना किया गया था। इसका हेडक्वार्टर पूछा जाए तो हेडक्वार्टर इसका हेड काठमांडू, जो कि नेपाल की राजधानी है, यहाँ पे, ठीक है। फॉर्मेशन इसका अलग हुआ था और इसका हेडक्वार्टर जो है अलग है, तो ये दोनों बातें आप लोग को याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ब्रिक्स को कौन कंट्रोल करता है, ठीक है। ब्रिक्स एक पांच देशों का समूह है, तो इसको कौन कंट्रोल करता है? अब इसमें क्वेश्चन जो है एग्जैक्ट पता नहीं है कि इसमें ये पूछा गया था या फिर एक क्वेश्चन और बता रहे हैं लोग कि जो है ब्रिक्स जो है इसका लास्ट देश जो है वो उसका नाम क्या है, तो मैं दोनों बता दूंगा। तो ब्रिक्स को कौन कंट्रोल करता है? तो इसके पांच देशों के रिप्रेजेंटेटिव जो होते हैं वही कंट्रोल करते हैं, ठीक है। और इसका लास्ट जो देश है एस, ठीक है, इसके नाम से ही पता चलता है, इसमें एस जो नाम है लास्ट में तो उससे है साउथ अफ्रीका, साउथ अफ्रीका इसका लास्ट देश, ठीक है। ब्रिक्स में पांच देश हैं, बी आर आई सी एस, यही पांच देश हैं, इसी नाम से बना हुआ है। B for Brazil, R for Russia, I for India यानी कि भारत, और सी फॉर चाइना, ठीक है, यही पांच देश, और एस फॉर साउथ अफ्रीका, तो ये पांच देश हैं टोटल। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना कब हुई थी? तो ये सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में किया गया था सर विलियम्स जोन्स द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, फादर ऑफ सिविल सर्विसेज किसे कहा जाता है? तो फादर ऑफ सिविल सर्विसेज जो है वो लॉर्ड कॉर्नवालिस को कहा जाता है। जनरल डायर को किसने गोली मारी थी? ठीक है, तो ये उधम सिंह द्वारा जनरल डायर को गोली मारा गया था और ये उन्नीस सौ चालीस ईस्वी में लंदन में जाकर इन्होंने गोली मारी थी, ठीक है। जनरल डायर या जलियावाला जो जलियावाला बाग हत्याकांड का ये उत्तरदायी था।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आज 29 फरवरी के कि प्रेसिडेंट बनने से भारत रत्न, प्रेसिडेंट बनने से पहले भारत रत्न पाने वाले व्यक्ति कौन है? तो वो थे doctor A P J Abdul Kalam, जिन्हें उन्नीस सौ सत्तानवे में प्रदान किया गया था भारत रत्न, और ये राष्ट्रपति जो है वो सन 2002 में बने थे, ठीक है। इसके पहले एक और व्यक्ति थे जिन्हें मिला है एस राधा कृष्णन, ठीक है, डॉक्टर एस राधा कृष्णन जो है इन्हें उन्नीस सौ चौवन में प्रदान किया गया था भारत रत्न, और ये जो है प्रेसिडेंट बने हैं उन्नीस सौ बासठ में। तो जो ऑप्शन में था वो सही हो जाएगा, ऑप्शन के हिसाब से ये क्वेश्चन करने लायक था, ठीक है। और अगर आपको फेज सेकंड यानी कि 16 जनवरी से लेकर जो 30 जनवरी तक हुआ है पेपर, उसके जीके के एक वीडियो में चाहिए तो मैं उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। लगभग 700 प्लस क्वेश्चन है, तो आप लोग उसको देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और फेज फोर्थ का जैसे कि पता हो गया होगा आपको, फेज फोर्थ का exam date आ गया है, 15 फरवरी से लेकर 3 मार्च तक फेज फोर्थ के एग्जाम चलेंगे, और उसमें जो है लगभग 15 लाख बच्चों को बुलाया गया फेज फोर्थ में। तो ये था महत्वपूर्ण जानकारी। और अगर फेज फर्स्ट का चाहिए तो उसका भी मैं लिख दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, 28 दिसंबर से लेकर जो 13 जनवरी तक चला है तो उसमें 500 प्लस क्वेश्चन है लगभग, और 700 प्लस, ठीक है, दोनों आप लोग देख लीजिएगा, आप लोगों के लिए एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और अगर सेशन पसंद आए तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को, शेयर भी करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था जवाहर ग्राम योजना कब लागू हुआ? तो 1 अप्रैल 1999 को लागू हुआ था, ठीक है, यहाँ पे 1999 होगा। अगला क्वेश्चन आया था ट्रांस हिमालय कौन सा भाग होता है ट्रांस हिमालय का? तो धौलाधार श्रेणी जो है ये ट्रांस हिमालय का भाग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि कौन सा मंदिर जो विश्व विरासत स्थल में शामिल किया गया है? तो खजुराहो मंदिर जो 1946 में विश्व विरासत स्थल में शामिल किया गया था, 1986 ईस्वी में, सॉरी। अगला क्वेश्चन पूछा गया था लोकसभा के प्रथम स्पीकर का नाम, तो जीवी मावलंकर हैं लोकसभा के प्रथम स्पीकर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था प्रिज्म से गुजरने पर कौन सा रंग जो है डिफ्लेक्ट होता है? तो वो लाल रंग होता है। कौन सा रंग जो है कम डिफ्लेक्ट होता है? यहाँ पे कम होना चाहिए, कौन सा रंग सबसे कम डिफ्लेक्ट होता है? तो वो होता है लाल रंग, ठीक है। मिसप्रिंट है थोड़ा, देख लीजिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन आया था लोकसभा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो लोकसभा के वर्तमान अध्यक्ष है, उनका नाम है ओम बिरला, ठीक है, ओम बिरला। देवी अहिल्याबाई होलकर हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? तो यह मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था हेनरी बेकुरल ने क्या खोज किया था? तो ये रेडियोधर्मिता की खोज की थी इसने। निम्न में से कौन सा नृत्य जो है वो सिक्किम राज्य का नृत्य है? तो ऑप्शन में था छू फाट नृत्य, नृत्य जो कि यह सिक्किम राज्य से संबंधित है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था केसरी समाचार के पत्र के जो है संपादक कौन है? तो उसके संपादक थे डॉक्टर बाल गंगाधर तिलक, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2016 किसे प्रदान किया गया था? तो 2016 में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार अरविंद केजरीवाल को प्रदान किया गया था। अब अगर 2019 की बात करें तो 2019 में किसे प्रदान किया? तो रवीश कुमार को प्रदान किया गया है, रवीश कुमार। तो ये चीज़ें आपको याद रखें, पूछा जा सकता है क्योंकि 2016 का रेमन मैग्सेसे पुरस्कार पूछा जा गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, भारत की सबसे पुरानी ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का क्या नाम है? तो All India Trade Union Congress उसका नाम है, ठीक है, 1920 में इस्टेब्लिश किया गया था। अगला क्वेश्चन आया था कि 29 मार्च 2018 को भारत में कौन सा सैटेलाइट लॉन्च किया गया था? तो G S L V G sat six A उसका नाम था, जो कि 29 मार्च 2018 को लॉन्च किया गया था इसरो द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था स्पाइडर क्या है? तो स्पाइडर एक सर्च इंजन होता है, ठीक है। एक अगला क्वेश्चन आया था प्रीवियस फाइल पर आने के लिए कौन सा शॉर्टकट यूज किया जाता है? तो एल्ट प्लस टैब शॉर्टकट का यूज किया जाता है प्रीवियस फाइल के पर आने पर, ठीक है। एक क्वेश्चन आया था नोबेल प्राइज से संबंधित, तो नोबेल प्राइज से संबंधित आप लोग क्वेश्चन पढ़ के जाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन एक आया था अरावली से संबंधित, तो अरावली वाला भी आप लोग पढ़ के जाइएगा, ठीक है। अब बात करते हैं शिफ्ट फर्स्ट की। शिफ्ट फर्स्ट में क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए उसको भी देख लेते हैं। तो इसमें पहला क्वेश्चन पूछा गया था मुस्लिम लीग की स्थापना कहाँ पर हुई थी, ठीक है। तो मुस्लिम लीग की स्थापना जो हुआ था वो ढाका में किया गया था। आंसर इसका ढाका हो जाए। ढाका कहाँ पर? तो ये बांग्लादेश की राजधानी का नाम ढाका। वहाँ पे मुस्लिम लीग की स्थापना किया था। किसने किया था? सलीमुल्लाह एंड आगा खान ने मिलकर किया था, ठीक है। ये कब किया गया था? 1906 ईस्वी में किया गया था। तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है और ये पूछा गया क्वेश्चन इसके पहले भी पूछा जा चुका है, इसका डिस्कशन हो चुका है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है smallest aircraft sorry spacecraft of ISRO, उसका नाम पूछा गया था, क्या नाम था? तो उसका नाम था स्पिरिट, ठीक है, स्पिरिट उसका नाम था, जो कि स्मॉलेस्ट स्पेसक्राफ्ट ऑफ इसरो था। और ये इसकी वेट जो है वजन था 4 ग्राम मात्र। तो ये अभी जो है सूर्य के चारों चक्कर लगा रहा है। अगला क्वेश्चन है आईएमएफ, यहाँ पे आईएमएफ होना चाहिए एफ, ठीक है। आईएमएफ में कुल कितने सदस्य हैं? तो आईएमएफ में टोटल 190 सदस्य हैं, ठीक है। 100 सदस्य देश जो हैं 190 हैं। आईएमएफ का हेडक्वार्टर की बात करें, इन, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड इसका फुल फॉर्म बनता है। आईएमएफ का हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डीसी, जो कि अमेरिका की राजधानी है, ठीक है। और ये 1945 में इस्टेब्लिश किया गया था। आईएमएफ के इस समय वर्तमान हेड उनका नाम है क्रिस्टीना जॉर्जी, जॉर्जीवा, ठीक है, क्रिस्टीना जॉर्जीवा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कुली एंड अनटचेबल बुक के लेखक का नाम क्या है? तो ये दो बुक हैं जिसको मुल्क राज आनंद ने लिखा है, ठीक है। सीआईएसएफ की स्थापना पूछी गई थी, कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उनहत्तर में किया गया था। स्टैचू ऑफ यूनिटी, यूनिटी के आर्किटेक्चर का नाम पूछा गया था, तो ये राम बी सुतार हैं जिन्होंने इसको निर्माण करवा सॉरी बनाया था इसका स्ट्रक्चर। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था Mizo National Front, Mizo National Front के संस्थापक का क्या नाम था? लाल गेंडा थे। उन्नीस सौ उनसठ में इन्होंने संस्था इसका जो है स्थापना किया था। उस देश का नाम क्या है जहां पर 20 बच्चे जो कि एक गुफा में फंसे हुए थे? तो ये थाईलैंड के देश था, उसी में जो है यहाँ पे 20 बच्चे फंसे हुए थे। तो यह क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था भारत का प्रथम कॉटन मिल कहाँ स्थापित किया गया? तो मुंबई में स्थापित किया गया था, ठीक है। और ये बॉम्बे उस समय हुआ करता था, अट्ठारह सौ चौवन ईस्वी में स्थापित किया गया था।
अगला क्वेश्चन आया था विश्व बांस दिवस कब मनाया? तो आठ अट्ठारह सितंबर को विश्व बांस दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था बंग, बंगाल विभाजन कब हुआ? तो बंगाल विभाजन 1905 ईस्वी में हुआ था, लॉर्ड कर्जन उस समय वायसराय थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता था मोरक्को स्पेन को कौन स्ट्रेट जोड़ता है? तो स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर, ठीक है, ये जो है जोड़ता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आया था 2010 में एक्सेल में टोटल कितने कॉलम है? तो सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी टोटल कॉलम है। खिलाफत आंदोलन का लीडर पूछा गया तो शौकत अली थे खिलाफत आंदोलन के लीडर, ठीक है। अगला क्वेश्चन आया था एक सींग वाला गैंडा कहाँ पर पाया जाता है? तो एक सींग वाला गैंडा जो काजीरंगा नेशनल पार्क में है और ये असम में स्थित है काजीरंगा नेशनल पार्क, ठीक है। तो वहाँ पर एक सींग वाले गैंडे के लिए फेमस है ये नेशनल पार्क। तो ये क्वेश्चन आया था। लोकसभा का कार्यकाल पूछा गया था तो पाँच वर्ष होता है लोकसभा का कार्यकाल, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था एशियन डेवलपमेंट बैंक की स्थापना, सॉरी एशियन डेवलपमेंट बैंक यानी कि ए डी बी इसको शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं, इसका हेडक्वार्टर पूछा गया है कहाँ पर है? तो मनीला। मनीला कहाँ? फिलीपींस, फिलीपींस देश की मनीला की राजधानी, ठीक है, फिलीपींस देश की राजधानी मनीला है, वहाँ पर ए डी बी का हेडक्वार्टर है। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था। इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासठ में हुई थी। इसके इसमें वर्तमान जो हेड है उनका नाम है मसत सुगु असाकावा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था नीति आयोग कब बना? इसका फॉर्मेशन हुआ था एक जनवरी 2015 को। इसके हेड जो होते हैं भारत का प्रधानमंत्री होता होता है, तो इसमें वर्तमान में नरेंद्र मोदी इसके हेड हैं, ठीक है। सीईओ का नाम है अमिताभ कांत। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी पहली कंपनी कहाँ स्थापित की थी? तो सूरत में स्थापित किया गया था सोलह सौ आठ ईस्वी में, ठीक है। ईरान का नाम पूछा गया, पुराना क्या नाम था ईरान का? तो फारस कहा जाता है, पुराना नाम ईरान का फारस है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था ग्यारहवीं शताब्दी में उज्बेकिस्तान से कौन भारत आया था, ठीक है। तो ये महमूद गजनवी के साथ जो अलबरूनी आया था। कंप्यूटर में दो बड़ी आ, सबसे बड़ी बाइट का नाम क्या है? तो कंप्यूटर में सबसे बड़ी बाइट का वो ऑप्शन में दिया होगा, तो जो दिया था, ठीक है, तो पेटा बाइट जो है सबसे बड़ी होती है। एक पेटा बाइट इक्वल टू वन एक हज़ार चौबीस टी बी होता है, ठीक है, टी बी यानी कि टेराबाइट, और एक हज़ार एक टेराबाइट इक्वल टू होता है एक हज़ार चौबीस जी बी यानी कि गीगाबाइट, ठीक है, और एक एक जी बी इक्वल टू होता है एक हज़ार चौबीस किलोबाइट, ठीक है, यानी कि के बी, एक के बी बराबर होता है एक हज़ार चौबीस बाइट, यानी कि ये चीज़ें आपको याद रखनी है। एम पी ई जी का फुल फॉर्म पूछा गया तो मूविंग पिक्चर एक्सपर्ट ग्रुप होता है इसका फुल फॉर्म, ठीक है। और एक होता है जे पी ई जी, एक होता है एम पी ई जी, एक होता है जे पी ई जी, इसका फुल फॉर्म भी पूछा पूछा जा सकता है। तो इसका फुल फॉर्म बनता है ज्वाइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था एस बी आई की स्थापना कब हुआ था? तो एक जुलाई दो उन्नीस सौ पचपन को जो है S B I State Bank of India की स्थापना किया गया था। एरिया वाइज स्टेट पूछा गया था, उसमें क्रम में दिया था कि एरिया वाइज स्टेट से मिलान करिए कि सबसे प्रथम पर कौन है, फिर सेकंड पर कौन है, थर्ड पर कौन है। तो सबसे पहले पर सबसे ज़्यादा एरिया जो है पूरे भारत में किस राज्य का है? तो राजस्थान का। इसके बाद मध्य प्रदेश का नंबर आता है दूसरे पर, तीसरे पर महाराष्ट्र का नंबर आता है, चौथे पर उत्तर प्रदेश का नंबर आता है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था 2016 में एक रेयर डायनासोर फॉसिल्स मिले थे तो वो किस राज्य में मिले थे? तो ये मिले थे गुजरात राज्य में, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा गया। एक क्वेश्चन डीएनए से रिलेटेड आया था और एक क्वेश्चन डार्विन थ्योरी से रिलेटेड आया था। तो ये लोग आप आ, ये, ये सारे इस तरीके से टॉपिक पढ़ के जाइएगा। तो ये थे दो फरवरी के फर्स्ट एंड सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन जिसका डिस्कशन हुआ। तो अगर सेशन पसंद आया तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को, सब शेयर भी करिएगा अपने दोस्तों में, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट दिन, तब तक के लिए thank you. ये आपके लिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलिए आज का देखते हैं फर्स्ट शिफ्ट के पाँच फरवरी में क्या क्या पूछा गया। तो आज के पाँच फरवरी में फर्स्ट शिफ्ट में आया था प्रथम पंचवर्षीय योजना किस आधार पर जोर दिया गया है? तो प्रथम पंचवर्षीय योजना जो कृषि पर विशेष बल दिया गया था, ठीक है। और ये उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी से लेकर और ये उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी तक ये था, ठीक है। प्रथम पंचवर्षीय योजना कार्यकाल था और इसको लागू किया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जो थे उस समय, तो उन्होंने लागू किया था, ठीक है। केटू की ऊंचाई कितनी है पूछा गया, तो केटू की ऊंचाई है टोटल 8611 मीटर। ये सेकेंड हाईएस्ट पीक है, पीक है, सेकेंड हाईएस्ट माउंटेन है इन द वर्ल्ड, ठीक है। पूरे विश्व में ये दूसरी सबसे ऊंची चोटी है केटू। तो इसकी ऊंचाई पूछी गई थी तो 8611 मीटर इसकी ऊंचाई है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कांग्रेस का विभाजन पूछा गया था। कांग्रेस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, रेलवे के हर एक शिफ्ट में कांग्रेस से संबंधित क्वेश्चन बन जाते हैं। मैंने इससे क्वेश्चन कराया हुआ है, इसका वीडियो लिखे कांग्रेस और गांधी जी से संबंधित मैंने दो वीडियो प्रोवाइड कराया है, लगभग फिफ्टी प्लस प्लस क्वेश्चन यानी कि हंड्रेड प्लस क्वेश्चन है दोनों मिला के और विथ एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ, तो आप लोग उसको जरूर देखिएगा। और चलिए क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं तो कांग्रेस का विभाजन पूछा गया, तो कांग्रेस का विभाजन हुआ था उन्नीस सौ सात ईस्वी में और ये सूरत में अधिवेशन हुआ था, ठीक है। तो ये भी पूछा जाता है किस अधिवेशन में, और इसके अध्यक्ष उस समय थे रास बिहारी घोष। तो इस समय जो है कांग्रेस दो पार्ट में डिवाइड हो गया था, ठीक है, एक गरम दल और एक नरम दल, ठीक है, एक गरम दल और एक नरम दल दो पार्ट में डिवाइड हो गया था। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि गांधी को महात्मा टाइटल, ठीक है, महात्मा टाइटल किसने दिया था? तो महात्मा टाइटल दिया था रविंद्रनाथ टैगोर ने, ठीक है, रविंद्रनाथ नाथ टैगोर ने गांधी को, गांधी जी को महात्मा का टाइटल दिया था। राष्ट्रपिता का टाइटल किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने राष्ट्रपिता का टाइटल दिया था महात्मा गांधी जी को। तो दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है, एग्जाम में पूछा गया आज के पेपर में। नेक्स्ट आया है मधु मुदुमलाई नेशनल पार्क, इसको मैंने बहुत बार पढ़ाया हुआ है। तो मुदुमलाई नेशनल पार्क जो है किस राज्य में स्थित? तमिलनाडु में स्थित है, ठीक है। तमिलनाडु का एक national park shift first, first phase में पूछा गया था, उसका नाम था मुकुर्थी नेशनल पार्क, कहाँ पर स्थित है? तो वो भी आपका तमिलनाडु में पड़ता है, ठीक है, मुकुर्थी नेशनल पार्क। तो ये दोनों नेशनल पार्क इंपॉर्टेंट है, आज के शिफ्ट में पूछा गया मुदुमलाई और फर्स्ट फेज में आया था मुकुर्थी नेशनल पार्क। और देख लेते हैं तमिलनाडु में तो कौन कौन से हैं, तो इंदिरा गांधी नेशनल पार्क जिसे अन्नामलाई नेशनल पार्क भी कहा जाता है, एक नेशनल पार्क और Gulf of Mannar marine national park जो कि तमिलनाडु में ही स्थित है। तो ये नेशनल पार्क इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन एक आया था कि गर्म पानी का झरना कौन सा है, तो उसका नाम है युमथांग झरना, ठीक है, युमथांग झरना जो गर्म पानी का झरना होता है। अगला क्वेश्चन आया था भरतनाट्यम किस राज्य से संबंधित, किसका लोक नृत्य? तो भरतनाट्यम जो तमिलनाडु राज्य का लोक नृत्य है भरतनाट्यम, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था पद्म भूषण अवार्ड से संबंधित था, तो इसमें जो है 2020 में 16 लोगों को दिया गया था। तो आप लोग इसकी लिस्ट देख के जाएगा, पद्म भूषण, पद्म विभूषण और पद्मश्री, ये तीनों आप लोग देख के जाएगा। ऐसे क्वेश्चन बनते हैं कि इसमें पूछ लिया जाता है कि इनमें से ऑप्शन दे दिया जाता है कि इनमें से चारों में से कौन जो है जिसको पद्म भूषण अवार्ड नहीं दिया गया, इस तरीके से। तो आप लोग इसको लिस्ट जो है देख कर जाइएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था हंसाने वाली गैस, देखिए रिपीटेड क्वेश्चन है ये, हंसाने वाली गैस इसके पहले भी बहुत बार पूछ चुका है, तो उसे कहते हैं एन ओ टू, ठीक है, इसका केमिकल नेम है N O two. Next question आया था दस कुमार चरित्र जो है इसके पुस्तक के लेखक का नाम पूछा गया, तो दस कुमार चरित्र के पुस्तक के लेखक का नाम है महाकवि दंडी, ठीक है, इस पुस्तक के लेखक हैं। गर्म जलधारा से संबंधित प्रश्न आया था कि इनमें से कौन सा नहीं है, तो गर्म जलधारा की संबंधित क्वेश्चन जो है इसमें मैं लेकर आया, तो इसमें कुछ गर्म जलधाराओं के नाम दिया हूं, तो वो आप लोग देख लीजिए, और इससे संबंधित और भी क्वेश्चन देख और भी टॉपिक देख के जाएगा। गर्म जलधारा और ठंडी जलधारा तो जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि उसका पूछे जाने की संभावना अधिक है। तो गर्म जलधारा में फ्लोरिडा की धारा है, गल्फ ऑफ स्ट्रीम या खाड़ी की धारा है जो गर्म जलधाराएं होती है। पूर्वी ऑस्ट्रेलिया की धारा भी गर्म जलधारा से में आती है। क्यूरोसियो की धारा जो है ये भी गर्म जलधारा में आती है, ठीक है, गर्म जलधाराओं में आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में किस पर फोकस किया गया है, तो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में जो है प्राथमिक विद्यालय में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के स्तर को बनाए रखना और निगरानी दक्षता द्वारा शैक्षिक उपलब्धि के न्यूनतम मानकों का निर्माण करना, ये इस पर फोकस किया गया था। तो उसमें जो एग्जाम में ऑप्शन में पूछा था इस ऑप्शन वाले क्वेश्चन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था हड़प्पा सभ्यता की खुदाई किसने करवाई थी, तो हड़प्पा सभ्यता के देखिए ये भी रिपीटेड क्वेश्चन इसके पहले पूछा जा चुका है। हड़प्पा सभ्यता की खुदाई जो है दयाराम साहनी द्वारा करवाई गई थी उन्नीस सौ इक्कीस बाईस में, ठीक है। वर्ल्ड वाइड वेब देखो रिपीटेड क्वेश्चन है, ये भी जो बच्चा किया होगा मेरा सेशन देखा होगा एनालिसिस का वो कर लिया होगा। टिम बर्नर्स ली हैं हड़प्पा वर्ल्ड वाइड वेब यानी कि डब्ल्यू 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 के फाउंडर, ठीक है। ये आप लोग इंटरनेट पे <clears throat> गूगल को जब सर्च करते होंगे तो ये पहले पे दिखता होगा, इसका फुल फॉर्म बनता है world wide web. Next question आया था यूनेस्को का हेडक्वार्टर, ठीक है, रिपीटेड क्वेश्चन इसके पहले भी पूछा जा चुका है। यूनेस्को का हेडक्वार्टर पेरिस में है, फ्रांस की राजधानी पेरिस में है, ठीक है। यूनेस्को की स्थापना हुई थी 1945 ईस्वी में, 1945 में इसकी स्थापना की गई थी और इसके इसमें हेड हैं आड्रे अजूले, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछे गए एग्जाम में, तो आप लोग इसको याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आया था हार्डवेयर और ऑपरेटर के बीच कौन लिंक प्रोवाइड कराता है, तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम बिना ऑपरेटर ऑपरेटर यानी कि हम लोग मनुष्य लोग जो ऑपरेटर ऑपरेट करते हैं, तो ऑपरेटिंग सिस्टम के बगैर हार्डवेयर हार्डवेयर या कंप्यूटर कैसे चला सकते हैं, तो ये इसमें ऑप्शन में ऑपरेटिंग सिस्टम था, यही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था एकमात्र ब्रह्मा जी का मंदिर कहाँ पर स्थित है, तो पुष्कर में स्थित है, राजस्थान में, ठीक है। मिसाइल मैन की संज्ञा किसे दिया जाता है, डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम को दिया जाता है। और ये ऐसे राष्ट्रपति हैं जिन्हें जो है राष्ट्रपति के बनने से पहले भारत रत्न प्रदान किया गया था। ये 2002 में राष्ट्रपति बने थे और उन्नीस सौ सत्तानवे में आ, दिया गया था भारत रत्न, जो कि पूछा गया एग्जाम में, ठीक है। <clears throat> धौलाधर श्रेणी पूछा गया कहाँ, तो ये मध्य हिमालय या लघु हिमालय में पड़ता है धौलाधर श्रेणी, ठीक है। दांडी मार्च के समय वायसराय कौन था? तो दांडी मार्च के समय वायसराय लॉर्ड इरविन था, ठीक है। दांडी मार्च कब हुआ था? 12 मार्च 1930 ईस्वी को दांडी मार्च हुआ था, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा चुका है इसके पहले एग्जाम में, यही एग्जाम में एनटीपीसी में। तो 1930 ईस्वी में इसका जो दांडी मार्च किया गया था 12 मार्च 1930 ईस्वी को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है निम्न में से कौन सा जो है स्वास्थ्य का एक संगठन, स्वास्थ्य का एक संगठन, ठीक है। तो डब्ल्यू एच ओ जो है स्वास्थ्य का संगठन होता है। इसका हेडक्वार्टर की बात करें, बहुत बार पूछा गया, तो हेडक्वार्टर इसका जिनेवा में है। जिनेवा कहाँ पड़ पड़ता है? स्विट्जरलैंड में, ठीक है। स्थापना इसकी हुई थी 1948 ईस्वी को। इसके हेड बहुत चर्चित रहते हैं, उनका नाम है टेड्रॉस अधानोम, टेड्रॉस अधानेम, जो कि पूछे जा चुके हैं एग्जाम में, अधानेम, ठीक है। एक क्वेश्चन स्वदेशी पार्ट से संबंधित आया था और एक क्वेश्चन वायसराय से संबंधित आया था, एग्जैक्ट क्वेश्चन पता नहीं। तो ये सारे क्वेश्चन आज के फर्स्ट शिफ्ट में आए थे 5 फरवरी के, तो जिसका डिस्कशन किया गया, एनालिसिस किया गया। तो क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा फिरा रहे हैं, बाकी क्वेश्चन लगभग सेम ही, चालीस से पचास परसेंट तो आ जा रहा है, रिपीटेड क्वेश्चन आता है। तो आप लोग तैयारी करते रहिए। और करंट अफेयर के पूरे एक साल का मैं जो करा हूँ वो आप लोग देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट, उससे संबंधित क्वेश्चन फंस रहे हैं। उसका मैं दूसरा पार्ट ला रहा हूँ लगभग 300 प्लस क्वेश्चन का, जो कि मैं कल तक उसको अपलोड कर दूंगा, लाइव आऊँगा शाम को। तो पहला क्वेश्चन मैंने लिया है जो कि पूछे जाते हैं नेशनल पार्क से संबंधित क्वेश्चन। तो एक क्वेश्चन मैंने लिया ताडोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व जो है ये कहाँ पे स्थित है? तो ये महाराष्ट्र राज्य में स्थित है, ठीक है। महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री का नाम है उद्धव ठाकरे और महाराष्ट्र के जो गवर्नर है इसमें उनका नाम है भगत सिंह कोश्यारी, ठीक है। भगत सिंह कोश्यारी यहाँ के गवर्नर हैं इसमें। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है, जहाँ पे आरबीआई का गवर्नर भी, वो आरबीआई का हेडक्वार्टर भी है मुंबई में, ठीक है, और एसबीआई का हेडक्वार्टर है। तो मुंबई इंपॉर्टेंट है, आर्थिक राजधानी है भारत की, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है निम्नलिखित में से किस की उपलब्धि के लिए दिया जाता है? तो ये इस तरीके से क्वेश्चन इस समय बहुत पूछा जा रहा है, तो इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को लिया हुआ है। तो द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है ये आ, कोच को कड़ी मेहनत के लिए दिया जाता है हर वर्ष, ठीक है। तो इसका आंसर ये हो जाएगा। अस्पृश्यता का अंत, पॉलिटी से बहुत क्वेश्चन आ रहे हैं कि किस अनुच्छेद में है, ठीक है। तो ये अनुच्छेद 17 में वर्णित है अस्पृश्यता का अंत। तो आप लोग मूल अधिकार है, मूल कर्तव्य है, ठीक है, नागरिकता से संबंधित राष्ट्रपति हैं, उपराष्ट्रपति, ये सारे चीज़ें पढ़ के जाइएगा क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन बन रहे हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो किस व्यक्ति की आत्मकथा जो एस अगेंस्ट ऑड्स है? तो ये है सानिया मिर्जा की, ठीक, सानिया मिर्जा की आत्मकथा है, आत्मकथा से संबंधित एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। रोवर्स कप कि, किससे संबंधित है? तो रोवर्स कप जो है वो फुटबॉल से संबंधित है। अगला क्वेश्चन आया था नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता किसके अंतर्गत आता है? तो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के अंतर्गत आता है, ठीक है, इसका आंसर ये हो जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप लोग इसको पढ़ के जाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो भारत के उपराष्ट्रपति अपना इस्तीफा किसको देते हैं? ठीक है, तो भारत के उपराष्ट्रपति जो है अपना इस्तीफा राष्ट्रपति को देता है, आंसर इसका राष्ट्रपति हो जाएगा। मराठा साम्राज्य के संस्थापक का नाम क्या है? तो मराठा साम्राज्य के संस्थापक जो थे उनका नाम है शिवाजी भोसले, ठीक है।
अगला क्वेश्चन पर चलते हैं। तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस शहर में फोर्ट सेंट जॉर्ज की स्थापना किया था? तो मद्रास शहर में स्थापना किया था, ठीक है। और एक टॉपिक है, अगर आपको phase two and phase first के एक वीडियो में आपका क्वेश्चन चाहिए तो आप लोग उसको देख लीजिए, मैं उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और वो सारे मैंने एक वीडियो में बनाए, phase first and phase second के, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये दोनों वीडियो। अब ज़्यादा लंबा नहीं, बस दो दो घंटे का वीडियो है, तो आप लोग उसको देख सकते हैं, आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, ठीक है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। अर्थशास्त्र का जनक किसे माना जाता है? तो एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है, ठीक है। एक, एक से दो क्वेश्चन कंप्यूटर से संबंधित पूछ लिया जाता है, तो इनमें मैंने लिया है इनमें से कौन वेब ब्राउजर होता है। इस तरीके से क्वेश्चन इस समय पूछे जा रहे हैं, बहुत ट्रेंड में है। तो वेब ब्राउजर जो होता है वो ओपेरा भी होता है, ठीक है, क्रोम होता है, फायरफॉक्स होता है, ठीक है, फायरफॉक्स अलग है, सफारी होता है, इंटरनेट एक्सप्लोरर होता है। तो ये सारे वेब ब्राउज़र में आते हैं। अब इसमें से ऐसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि निम्न में से कौन वेब ब्राउज़र नहीं है, तो इनमें से तीन नाम दे दिया जाएगा, एक अलग दे दिया जाएगा, तो आप लोग इसको पढ़ के जाइएगा। एल ए एन का पूर्ण रूप क्या होता है? तो ये होता है लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है। एक होता है V W A N, W A N होता है, इसका फुल, फुल फॉर्म पूछते हैं, तो इसका होता है वाइड एरिया नेटवर्क, ठीक है। ए एल यू का फुल फॉर्म पूछा जाता है तो अर्थमेटिकल, अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट, ठीक है। सी पी यू का फुल फॉर्म होता है कंट्रोल प्रोसेसिंग यूनिट। तो इस तरीके से कोई फुल फॉर्म पूछे जाते हैं, आप लोग इसको ध्यान में रखिएगा। चार मीनार का स्मारक जो है किस शहर में स्थित है? तो ये हैदराबाद शहर में स्थित है। ये कहाँ पे है? तेलंगाना की राजधानी इस समय, ठीक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो विज्ञान संवर्धन के लिए कौन किस मंत्रालय द्वारा कार्यान्वित किया जा रहा है? तो संस्कृति मंत्रालय द्वारा विज्ञान संवर्धन के लिए योजना जो बनती है वो संस्कृति मंत्रालय मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर से कार्यान्वित किया जा रहा है, ठीक है। ब्रिक्स जो एक संगठन है, इसमें बी का क्या अर्थ है? इस तरीके से क्वेश्चन बहुत पूछा जा रहा है। तो बी का अर्थ होता है ब्राजील, ठीक है। आर का अर्थ होता है रसिया, ठीक है। आई का अर्थ होता है इंडिया, सी फॉर चाइना और एस फॉर साउथ अफ्रीका। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी चाहिए। उत्तोलक के सिद्धांत का खोज किसने किया था? तो आर्किमिडीज ने दिया था, ठीक है। आर्किमिडीज इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक कौन एक विद्युत प्रवाह का गठन करता है? तो घूमता हुआ इलेक्ट्रॉन जो है विद्युत प्रवाह का गठन करता है, ठीक है। विद्युत प्रवाह के लिए यही जिम्मेदार है, जो घूमता हुआ इलेक्ट्रॉन, फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं वो मूव करते हैं और वही विद्युत प्रवाह के लिए जिम्मेदारी होती है इनकी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था अग्निशमन के लिए यंत्र, जो अग्निशमन के यंत्र के रूप में किस कार्बन का यौगिक का प्रयोग किया तो सी सी एल फोर का प्रयोग किया जाता है, कार्बन टेट्राक्लोराइड इसको कहा जाता है। तो अग्निशमन के यंत्र में इसका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारी धातुओं से पानी किसके कारण प्रदूषित होता है? तो भारी धातुओं से पानी जो है वो पेंट्स के कारण प्रदूषित होता है, ठीक है। इंसुलिन एक हार्मोन है जो किस बीमारी से पीड़ित लोगों को दिया जाता है? तो ये मधुमेह यानी कि डायबिटिक, जो डायबिटिक बीमारी होती है उससे पीड़ित लोगों को इंसुलिन हार्मोन दिया जाता है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन आया था 2000, सॉरी आया नहीं था ये, अगले क्वेश्चन मैंने लिया तो 2019 में संयुक्त राष्ट्र की कौन सी एजेंसी जो है शताब्दी अपना मना रही है? तो ये मना रही आईएलओ, ठीक है। आईएलओ की स्थापना की बात करें तो ये 1919 में इसकी स्थापना हुई थी, तो ये 2019 में अपना शताब्दी सौवां वर्ष मना रही है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तो पहला विश्व का पहला दलहन दिवस कब मनाया गया? तो 10 फरवरी 2019 को विश्व का पहला दलहन दिवस मनाया गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2019 का थीम क्या था? थीम यानी कि विषय इसका क्या था? तो इसका विषय था समान सोचें, स्मार्ट बने और बदलाव के लिए नया करें, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस हर वर्ष 8 मार्च को मनाया जाता है, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का पहला राष्ट्रीय कौशल प्रशिक्षण संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो यह उड़ीसा में, उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में इसे स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, उड़ीसा की बात करते हैं तो उड़ीसा में जो है दो सिमली, दो नेशनल पार्क है, एक सिमलीपाल नेशनल पार्क है, एक भीतरकनिका नेशनल पार्क, ठीक है। उड़ीसा में चिल्का झील है जो कि इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। उसी उड़ीसा में कोणार्क मंदिर है, कोणार्क का सूर्य मंदिर है, ठीक है, जिसे ब्लैक पैगोडा भी कहा जाता है, ये एग्जाम में एनटीपीसी के पूछ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया तो किस भारतीय फिल्म में आ, फिल्म ने, ठीक है, इक्यानवेवां अकादमी पुरस्कार जीता है? तो ये फिल्म का नाम था पीरियड ऑफ द सेंटेंस, ठीक है। एक, एक लघु कथा वृत्त चित्र लघु विषय श्रेणी में इसने ऑस्कर अवार्ड जीता है, तो आंसर इसका पीरियड ऑफ द सेंटेंस हो जाएगा, ठीक है। इसके निर्देशक जो थे उनका नाम था रायका जहताबी। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईसीसी के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आईसीसी के सीईओ के रूप में मनोज साहनी को नियुक्त किया गया, ठीक है। इसके अध्यक्ष जो हैं ब्रेक गर्ग बार्कले हैं, इसके ग्रेग बार्कले इसके अध्यक्ष हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है आईसीसी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के बारे में। इसका हेडक्वार्टर दुबई में है। सियोल शांति पुरस्कार 2018 से किसे सम्मानित किया गया? तो नरेंद्र मोदी को, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेरहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो अर्जेंटीना में आयोजित किया गया था। राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? चार मार्च को हर वर्ष राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस मनाया जाता है, ठीक है। अजंता की गुफाएं के बारे में बहुत पूछी जाती हैं, तो अजंता की गुफाएं कहाँ पर स्थित है? महाराष्ट्र में। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जो है वित्तीय आपातकाल से संबंधित है? तो अनुच्छेद तीन सौ बावन जो है वित्तीय आपातकाल से संबंधित है। अभी तक भारत में वित्तीय आपातकाल एक बार भी नहीं लगा है। प्लेइंग इट माई वे किस क्रिकेट खिलाड़ी की आत्मकथा है? तो ये सचिन तेंदुलकर की आत्मकथा का नाम है play playing it my way, ठीक है। 2014 में इन्हें भारत रत्न पुरस्कार भी दिया गया था, ये भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंद्रावती टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है, ठीक है। भारत छोड़ने वाली अंतिम यूरोपीय शक्ति कौन सी थी? तो पुर्तगाली थी, ठीक है। उन्नीस सौ इकसठ में इसने भारत को छोड़ा था और अंग्रेज लोग उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को आज़ाद कर दिया था। तो ये चीज़ें आपको याद रखना है। लावड़ी नृत्य जो है किस राज्य से जुड़ा हुआ है? तो लावड़ी नृत्य जो है ये महाराष्ट्र के राज्य से जुड़ा हुआ है, ये बहुत बार पूछा गया एग्जाम में, ठीक है। लावड़ी नृत्य और एक होता है तमाशा नृत्य, ये दोनों इंपॉर्टेंट है महाराष्ट्र से और ये दोनों पूछे जा चुके हैं एग्जाम में दो से तीन बार।
तो ये थे कुछ क्वेश्चन जो कि इंपॉर्टेंट था आपके एग्जाम के लिए, देखा गया उसके लिए, ठीक है, और डिस्कशन किया गया। अगर सेशन पसंद आया तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को, शेयर भी करिए अपने दोस्तों में, ठीक है। तो चलिए आज के सेशन पर एंड करते हैं। Thank you. First में क्या क्या क्वेश्चन पूछा गया, तो आज के शिफ्ट फर्स्ट में क्वेश्चन आया था कि नीति आयोग की स्थापना कब किया गया, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा गया था 8 फरवरी में। तो 1 जनवरी 2015 को रिपीटेड क्वेश्चन है, इसके पहले बहुत बार इसका जो है डिस्कशन हो चुका है। तो इस तरीके से क्वेश्चन आ जाए, इंडिया वर्ल्ड कप फाइनल में कितनी बार गया, जीता, ठीक है, तो ये 3 बार जीता इंडिया अभी तक, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि आरबीआई की स्थापना जो है कब किया गया, तो आरबीआई के बारे में बहुत बार डिस्कशन हो चुका है। तो ये जो है 1 अप्रैल 1935 ईस्वी को किया गया था इसकी स्थापना, ठीक है। आरबीआई के अगर बात करें कि इसका राष्ट्रीयकरण, एक बार राष्ट्रीयकरण भी पूछा जा चुका है। तो आरबीआई के राष्ट्रीयकरण 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को हुआ था। इसके समय वर्तमान गवर्नर की बात करें कौन है, तो उनका नाम है शक्तिकांत दास, जो कि ट्वेंटी फिफ्थ क्रम के गवर्नर हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, सापेक्षता का सिद्धांत किसने दिया था, तो सापेक्षता का सिद्धांत जो अल्बर्ट आइंस्टीन ने दिया था, ठीक है। और इस तरीके से फिजिक्स से क्वेश्चन आया है। स्टेचू ऑफ यूनिटी पूछा गया कि यह कहाँ पर स्थित है, गुजरात में स्थित है स्टैचू ऑफ यूनिटी, और ये नर्मदा नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। तो ये सरदार पटेल की मूर्ति है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, श्रीहरिकोटा कहाँ पर स्थित है, श्रीहरिकोटा जो है आंध्र प्रदेश में स्थित है, और श्रीहरिकोटा में क्या है, तो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो परमाणु का सिद्धांत से संबंधित क्वेश्चन आया था, किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था, जॉन डाल्टन ने इसको प्रतिपादित किया था, ठीक है। वनस्पति विज्ञान के जनक के बारे में पूछा गया तो थियोफ्रेस्टस उनका नाम है, वनस्पति विज्ञान के जनक। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, एशियन गेम्स 2018 कहाँ आयोजित किया गया, तो इंडोनेशिया में आयोजित किया गया था एशियन गेम्स 2018, ठीक है। विनर इसका कौन था, तो विनर था साउथ कोरिया। और <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, आम का वैज्ञानिक का नाम क्या है, ठीक है। आम का वैज्ञानिक का नाम मैंगीफेरा इंडिका होता है, चलिए इंडिका, आम का वैज्ञानिक नाम पूछा गया, ठीक है। डब्ल्यूटीओ के अगस्त 2020 में हेड ने इस्तीफा दिया था, उनका नाम क्या था, यह पूछा गया, तो इनका नाम था रॉबर्टो अजाबेडो, ठीक है, इनका नाम था। और डब्ल्यूटीओ की बात करें तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म बनता है, और ये जो है इसका हेडक्वार्टर की बात करें तो जिनेवा में हेडक्वार्टर है। जिनेवा कहाँ पर है, स्विट्जरलैंड, जिनेवा, ठीक है, स्विट्जरलैंड में जिनेवा पड़ता है, वहाँ पर इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, 100 दिन का रोजगार किस योजना के तहत दिया था, तो मनरेगा के तहत दिया था 100 दिन का रोजगार। मनरेगा जो स्टार्ट हुआ था 2005 में स्टार्ट किया गया था। रेड डाटा बुक से संबंधित क्वेश्चन आया था कि ये क्या होता है, इसके अंदर किसका वर्णन होता है, तो विलुप्त जातियों से संबंधित इसमें, विलुप्त प्रजातियों से संबंधित इसमें वर्णन किया जाता है, ठीक है। UN day for clean air कब मनाया जाता है, तो 7 सितंबर को मनाते हैं हर वर्ष, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, ओपेक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, इसमें मिलान करना था, ठीक है। चार संस्था थे उनके अलग अलग नाम दिए थे, उनके जो है मुख्यालय का नाम दिया, तो उसमें ओपेक का मुख्यालय गलत था, ओपेक का मुख्यालय वियना में होता है। तो इस तरीके से क्वेश्चन आता है मैचिंग कराने के लिए, ठीक है। तो आप लोग जितने भी संस्था है उनको क्लियर अगर पता होगा सभी का, तभी ये क्वेश्चन इस तरीके से निकल आए, निकल पाएगा। भूटिया जनजात किस राज्य में पाई जाती है? भूटिया जनजात जो है सिक्किम में पाई जाती है। वाइचुंग भूटिया जो भारतीय फुटबॉलर टीम के पहले इसके पूर्व जो है कैप्टन थे वाइचुंग भूटिया, वो सिक्किम से ही बिलोंग करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, बृहद संहिता के लेखक का क्या नाम है? तो बृहद संहिता के लेखक का नाम है वराह मिहिर। वराह मिहिर जो है बृहद संहिता के लेखक हैं, ठीक है। इग्नाइटेड माइंड पुस्तक है, तो इसके लेखक कौन है? तो इग्नाइटेड माइंड पुस्तक के लेखक doctor A P J Abdul Kalam ji हैं, ठीक है। भारत के पूर्व राष्ट्रपति हैं और इन्हें राष्ट्रपति बनने से पहले भारत रत्न दिया गया था, ये क्वेश्चन पूछा गया। ये 2000 में राष्ट्रपति बने थे और इन्हें जो है उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी में भारत रत्न प्रदान किया गया था। अगले क्वेश्चन, इन्हें मिसाइल मैन की संज्ञा भी दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, एकला चलो रे। एकला चलो रे एक गाना है, सॉन्ग है, बंगाली सॉन्ग है, तो इसकी रचना का रचनाकार पूछा गया था, कौन रचना है इसकी किया था, तो ये रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखा गया था, ठीक है। रविंद्रनाथ टैगोर हो जाएगा। रविंद्रनाथ टैगोर को साहित्य में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया गीतांजलि के लिए। गीतांजलि इनकी पुस्तक का नाम है और ये 1913 में उन्हें प्राप्त किया गया था, इन्हें प्रदान किया गया। तो ये भी पूछा गया क्वेश्चन। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से संबंधित बड़ा चेहरा कौन था? तो मंगल पांडे थे। अगले क्वेश्चन आया था 2019 सुल्तान अजलन शाह कप जो है ये कहाँ पर आयोजित किया गया था? मलेशिया में आयोजित किया गया था और इसका जो विजेता थे, आयोजन इसका मलेशिया में हुआ था, इसका विजेता जो थे उनका नाम था, उस देश का नाम था साउथ कोरिया, ठीक है। सुल्तान अजलन शाह कॉपी जो है, कप जो है ये हॉकी से संबंधित है, हॉकी से संबंधित। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, इसरो के प्रथम चेयरमैन कौन थे? ठीक है, इसरो इसरो के बारे में बहुत बार डिस्कशन हो चुका है, तो इसरो के प्रथम चेयरमैन का नाम विक्रम साराभाई, इन्होंने स्थापना किया था। इसरो की बात करें तो इसरो का जो है स्थापना हुआ था उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में पंद्रह अगस्त को। इसरो का मुख्यालय की बात करें तो बंगलुरु में है, ये बहुत बार जिक्र इसका किया जा चुका है, ठीक है, इससे क्वेश्चन बन रहे हैं। तो ये थे। और इसके वर्तमान अगर चेयरमैन की बात करें तो उनका नाम है के सीवान, के सीवान, के सीवान नाम उनका, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नील विद्रोह कहाँ पर हुआ था? ये क्वेश्चन है तो नील विद्रोह चंपारण में हुआ था, चंपारण में महात्मा गांधी जी भी दिख गए थे। एफटीपी का फुल फॉर्म क्या बनता है? तो फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है, रिपीटेड क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्न में से किसे अपर हाउस या उच्च सदन कहा जाता है? तो अपर हाउस या उच्च सदन जो है राज्यसभा को कहते हैं, लोअर हाउस या निम्न सदन लोकसभा को कहा जाता है। तो दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है। राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो ये खेल मंत्रालय के अंतर्गत आता है। खेल मंत्रालय से खेल मंत्री कौन है? तो किरण रिजिजू नाम उनका। ईस्टर्न घाट की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? तो ईस्टर्न घाट की सबसे ऊंची चोटी का नाम है महेंद्रगिरी, ठीक है, महेंद्रगिरी जो ईस्टर्न घाट की सबसे ऊंची चोटी है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो एक क्रम से मिलान करने के लिए आया था, तो मिलान में दिया गया था क्रम में मिलान करना कि सबसे पहले कौन हुआ मूवमेंट, इसके बाद कौन हुआ, ठीक है, आरोही क्रम में। तो स्वदेशी मूवमेंट दिया था, जलियांवाला बाग दिया था, फ्लैग सत्याग्रह दिया था, भारत छोड़ो आंदोलन दिया था। तो इसमें से अगर अभी आप सभी को अगर आपका इसको डेट पता होगा तभी आप लोग इसको मिलान कर पाएंगे, ठीक है। स्वदेशी मूवमेंट हुआ था 1905 में, 1919 में जलियांवाला बाग हुआ था, फ्लैग सत्याग्रह 1923 में हुआ था, भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में हुआ था, ठीक है। तो अब ये देखिए मिलान सही से मिलान किया हो, पहले सबसे पहले उन्नीस सौ उन्नीस उन्नीस सौ पाँच वाला आएगा स्वदेशी मूवमेंट, इसके बाद जलियांवाला बाग, फिर फ्लैग सत्याग्रह, फिर भारत छोड़ो आंदोलन। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन आया था आ, सिल्क कहाँ से मिलता है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। सिल्क जो है कहाँ से प्राप्त होता है उसका नाम पूछा गया था। तो सिल्क जो है सिल्क वार्म से प्राप्त होता है, सिल्क वार्म, ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। और सिल्क के स्टडी को क्या कहते हैं, सेरीकल्चर। सेरीकल्चर जो है सिल्क के स्टडी को कहा जाता है, सेरीकल्चर, सेरीकल्चर, ठीक है। तो इस तरीके से आज के फर्स्ट शिफ्ट में आठ फरवरी के पूछे गए जो जिसका डिस्कशन किया गया उसके बाद तो आज क्वेश्चन पूछा गया था डीआरडीओ की स्थापना कब की गई। तो डीआरडीओ की स्थापना, डीआरडीओ से रिलेटेड कल भी क्वेश्चन आया था, तो ये रिपीटेड क्वेश्चन है। तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में किया गया था। इसकी इसका हेडक्वार्टर पूछा गया था कल के पेपर में, तो न्यू दिल्ली इसका हेडक्वार्टर है और इसके वर्तमान जो हेड है उनका नाम है जी सतीश रेड्डी, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। आईपीएल से संबंधित क्वेश्चन है, आईपीएल 2020 में कितनी टीम ने भाग लिया था, तो आठ टीमों ने भाग लिया था। और ये कौन सा संस्करण का था, तो ये तेरहवां संस्करण था इस बार, ठीक है। और ये ऑर्गेनाइज कहाँ हुआ था इस बार, होस्ट कौन था देश, तो ये यूएई मतलब संयुक्त अरब अमीरात में हुआ था, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी चाहिए। विनर था आईपीएल 2020 का मुंबई मुंबई इंडियंस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कांग्रेस के संस्थापक या फर्स्ट प्रेसिडेंट में से कोई एक पूछा गया था, तो दो, आप दोनों देख लीजिए। कांग्रेस के संस्थापक का नाम है ए ओ ह्यूम, ठीक है, यही इसके सेक्रेटरी थे और यही संस्थापक थे ए ओ ह्यूम। और इसके फर्स्ट प्रेसिडेंट का नाम है डब्ल्यू सी बनर्जी, ठीक है। कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था ओ एन जी सी का हेडक्वार्टर पूछा गया, तो ओ एन जी सी का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था यूएनएससी के अस्थायी सदस्य तथा अस्थायी सदस्यों की कितनी संख्या, तो अस्थायी सदस्य जो है पाँच है और अस्थायी सदस्य टोटल दस हैं, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन आया था भगवान बुद्ध का जन्म स्थान पूछा गया था, तो लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था पार्लियामेंट के संयुक्त अधिवेशन को किस अनुच्छेद के तहत रखा गया है, तो यह अनुच्छेद एक सौ आठ में आता है। रिपीटेड क्वेश्चन इसके पहले भी पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था मोलेम नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है, तो मोलेम नेशनल पार्क जो है गोवा में स्थित है, ठीक है। आप अगर फेज सेकंड और फेज थर्ड का जो है, सॉरी फेज सेकंड और फेज फर्स्ट के अगर एक वीडियो में आपको वीडियो चाहिए तो उसका मैं लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहां से देख सकते हैं, ठीक है। एक वीडियो में लगभग वन थाउजेंड प्लस क्वेश्चन है जीके के, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आने वाले दिनों में बच्चों के लिए जो जिनका पेपर है, तो वो वो पेपर जो वो जो है लिंक जो है वो वीडियो जरूर देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था ब्रह्मपुत्र नदी जो है कौन से द्वीप में है, सॉरी ब्रह्मपुत्र नदी में कौन सा द्वीप स्थित है, तो ब्रह्मपुत्र नदी से जो द्वीप बंद उसका नाम है माजुली द्वीप, जो कि बड़ा द्वीप है और ये असम राज्य में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से बागपत यूपी से कौन नेता थे? तो उनका नाम था शाहमल। ये पूछा गया था एलिफेंटा गुफाओं में किस भगवान की पूजा की जाती है? तो एलिफेंटा गुफाओं में भगवान शिव की पूजा होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था ब्रह्मोस मिसाइल कौन से दो देशों ने मिलकर विकसित किया? तो भारत और रूस ने मिलकर ब्रह्मोस मिसाइल जो है विकसित किया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था भारत का राष्ट्रीय पशु का नाम क्या है? तो भारत का राष्ट्रीय पशु का नाम है टाइगर, ठीक है, बंगाल टाइगर। विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संस्थापक का नाम पूछा गया तो धर्मपाल है विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संस्थापक। पीडीएफ का फुल फॉर्म है तो पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट होता है पीडीएफ का फुल फॉर्म। अरेबियन समुद्र की रानी, ठीक है, अरब की रानी किस शहर को कहा जाता है? तो कोच्चि को कहा जाता है अरब की रानी, ठीक है। अरेबियन समुद्र, अरब समुद्र की रानी को कोच्चि को कहा जाता है। आर के लक्ष्मण के बारे में पूछा गया तो एक कार्टूनिस्ट थे। इंडिया की खोज किसने किया? तो वास्को डिगामा ने किया था चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में, ठीक है। वर्ल्ड बैंक की स्थापना कब की गई थी? तो यह जुलाई उन्नीस सौ चवालीस में किया गया था, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया है। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं तो किस देश का सबसे लंबा संविधान लिखित है, लिखित संविधान है सबसे लंबा, तो वो है भारत का, ठीक है। प्रकाश का वर्ण विक्षेपण किस वैज्ञानिक के द्वारा प्रतिपादित किया गया? तो न्यूटन द्वारा दिया गया था सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था थाईलैंड के राजा, वर्तमान राजा का नाम क्या है? अभी हाल ही में बनाए गए बने हैं अगस्त 2020 में, तो उनका नाम राम एक्स के रूप में वजीरा लोंग कोण बनाया गया, ठीक है, इनका नाम है। अमेरिका की खोज किसने किया? कोलंबस ने किया था चौदह सौ बानवे ईस्वी में। एलओ का फुल फॉर्म पूछा गया है तो एलओ का फुल फॉर्म रिपीटेड क्वेश्चन है, इसका होता है full form arithmetic logic unit, ठीक है। इसका फुल फॉर्म बनता है, इसके पहले भी पूछा जा चुका है, इसके पहले भी बताया। कंप्यूटर से रिलेटेड फुल फॉर्म मैंने एक वीडियो पूरा प्रोवाइड कराया है, तो आप लोग उसको भी देख सकते हैं, आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, ठीक है। आधुनिक भारत के खासकर कांग्रेस और गांधी जी से मैंने दो वीडियो प्रोवाइड कराया, आप लोग उसको भी देख सकते हैं। कांग्रेस से गांधी जी से और कांग्रेस से संबंधित संपूर्ण क्वेश्चन जितने भी बन सकते हैं सारे उस वीडियो में, आप लोग उसको भी देखिएगा, ठीक है। अभिनंदन से रिलेटेड एक क्वेश्चन आज पूछा गया था, तो अभिनंदन के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये जब भगवान पाकिस्तान में जब घुसे थे, पाकिस्तान के एफ सिक्सटीन को जो फाइटर था उसको मार गिरा था, तो ये उड़ा रहे थे मिग ट्वेंटी वन विमान, ठीक है, भारत का मिग ट्वेंटी वन विमान उड़ा रहे थे। और यही शायद क्वेश्चन पूछा गया, क्वेश्चन एग्जैक्ट पता नहीं लेकिन यही पूछा गया है। और इसके बाद ये फरवरी 2019 की बात है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको अभिनंदन के बारे में याद रखनी है। और क्लासिफिकेशन से रिलेटेड एक क्वेश्चन आया था, तो ये चीज़ आप लोग पढ़ के जाइएगा। तो इस तरीके से क्वेश्चन आज का सेशन का था। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, ठीक है, और सब्सक्राइब कर लीजिएगा अपन। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट दिन, तब तक लेते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, भीमबेटका की गुफाएं किसके लिए प्रसिद्ध हैं? ठीक है, तो भीमबेटका की गुफाएं जो है वो शैल चित्र और शैलाश्रयों के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। ये कहाँ पड़ता है भीमबेटका की गुफाएं? तो ये मध्य प्रदेश में रायसेन जिले में पड़ता है। शांति के लिए कौन सी संस्था काम करता है? तो यूएनओ, ठीक है, संयुक्त यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है वो शांति के लिए कार्य करता है संस्था। जीएसटी से रिलेटेड क्वेश्चन आया था, तो जीएसटी से रिलेटेड क्वेश्चन आया था, इसमें चार कथन दिए हुए थे जीएसटी से संबंधित, ठीक है। और इसके बारे में पूछा गया था कौन सा कथन सही नहीं है, तो पहले में दिया था मॉडल, तो मॉडल जो है मॉडल दिया गया था और ये दिया गया था कौन सी कंट्री में सबसे पहले अपनाया गया, ठीक है। दूसरे में, तीसरे में था कि ये इम्प्लीमेंट भारत में कब हुआ, एक चौथा था तो उसको याद नहीं है। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, मतलब कथन देकर अब क्वेश्चन बनाया, बना के दिया जा रहा है। मतलब कि अगर कोई भी टॉपिक है तो आपको उसको ढंग से पढ़ के जाएगा तभी आपका वहाँ पर आंसर निकल पाएगा। तो मॉडल बता दे रहे हैं, तो मॉडल जो है जीएसटी का वो डुअल मॉडल है, ठीक है। और ये फ्रांस में सर्वप्रथम जो है इसको लागू किया गया था फ्रांस देश में, ठीक है। इसके बाद फिर इम्प्लीमेंट भारत में कब हुआ था, तो 1 जुलाई 2017 को हुआ था, 1 जुलाई 2017 को भारत में ये लागू हुआ था, ठीक है। और इसके बाद और देख लेते हैं तो ये अप्रत्यक्ष कर है, ठीक है, इनडायरेक्ट टैक्स होता है। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाता है। आप तो आपको अगर जीएसटी के बारे में पूरा पूरी जानकारी है तभी आपको क्वेश्चन निकल पाएगा, क्योंकि ऑप्शन में उस तरीके से देखते हैं, चार ऑप्शन देते हैं, चार इसके बाद बताते हैं इसमें कौन सा सही या कौन सा गलत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था सबसे बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट, तो काकरापार एटॉमिक पावर स्टेशन है जो कि गुजरात में स्थित है, ठीक है। आगरा शहर को किसने बसाया था, तो आगरा शहर को सिकंदर लोदी ने बसाया था, ठीक है। इनमें से किसको नोबेल पुरस्कार नहीं प्रदान प्रदान किया गया, तो उसमें चार ऑप्शन दिए गए थे, उसमें पूछा गया था कि इनमें से किसको अभी तक नोबेल पुरस्कार नहीं दिया, तो उसमें महात्मा गांधी जी थे जिन्हें अभी नोबेल पुरस्कार नहीं दिया गया, ठीक है। महात्मा गांधी को भारत रत्न पुरस्कार भी नहीं प्राप्त है, भारत रत्न पुरस्कार भी नहीं दिया गया है, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है, नोबेल पुरस्कार भी नहीं मिला है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हिमालय से कौन सी नदी इनमें से नहीं निकलती है, तो उसमें चार ऑप्शन दिए थे, चार नदियों के नाम दिए, जिसमें से महानदी जो थी वो हिमालय से नहीं निकलती, ठीक है। गंगा, यमुना ये सारी हिमालय से निकलती हैं। अगला क्वेश्चन आया था जिप फाइल का क्या इस्तेमाल होता है, जिप फाइल को आर्काइव फाइल भी बोलते हैं और ये ओरिजिनल फाइल से कम जगह लेता है और साइज में कम होता है, ठीक है। ये ओरिजिनल फाइल को कंप्रेस कर देता है, तो इसका इस्तेमाल इसीलिए किया जाता है, ठीक है। लार्ज फाइल के लार्ज फाइल होती है उसको कंप्रेस करके इकट्ठा रखा दिया जाता है कम फाइल में। आईपी का फुल फॉर्म क्या बनता है, तो आईपी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था भारत के संविधान में अनुच्छेद जो है छिहत्तर किसका वर्णन करता है, तो अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, ठीक है। अनुच्छेद छिहत्तर अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया का वर्णन करता है। अगर आपको PHASE-1 और PHASE-2 के वीडियो चाहिए एक ही वीडियो में, तो वो मैंने बनाया, उसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से उसको देख सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है phase 4 के लिए, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग उसको पूरा वीडियो देखा देख के जाएगा, ठीक है। PHASE-1, PHASE-2, PHASE-3 तीनों वीडियो मैंने बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कहा जाता है, तो शुष्क बर्फ कहते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था इनमें से कौन सा ओपन टेनिस ओपन नहीं है, तो उसमें ऑप्शन में कनाडा ओपन दिया था जो कि टेनिस ओपन नहीं होता है, ठीक है। प्रसिद्ध फेमस टेनिस ओपन है, ऑस्ट्रेलियन ओपन है, फ्रेंच ओपन है, विम्बलडन ओपन है, ठीक है, यूएस ओपन है, सारे जो है टेनिस ओपन के नाम है, जबकि कनाडा ओपन नहीं होता है। नाबार्ड की स्थापना पूछी गई थी कब हुआ था, तो यह उन्नीस सौ बयासी ईस्वी को हुआ था, ठीक है। ओरंग नेशनल पार्क के बारे में पूछा गया कहाँ पर है, तो यह असम राज्य में स्थित है। असम में काजीरंगा नेशनल पार्क भी है जो कि एक सिंह गैंडे के लिए विश्व प्रसिद्ध है। भारत के संविधान में प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के बारे में कौन सा आर्टिकल वर्णन है, तो अनुच्छेद बावन, ठीक है। एक क्वेश्चन मैन बुकर पुरस्कार 2018 से पूछा गया था, तो वो किसे प्रदान किया गया है, तो एना बर्न्स को दिया गया है। इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है। अब इस, इनको किसके लिए दिया गया था, इनकी बुक का क्या नाम था, तो मिल्क मैन इनकी बुक का नाम था, उन्हें मैन बुकर पुरस्कार 2018 दिया गया था। अगर आपको मैंने करंट अफेयर पिछले 2020 के जो है पूरे करंट अफेयर बना, तो उसका मैं लिंक जो है यहाँ आई, आई बटन से आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने दिया तो आप लोग देख सकते हैं। पूरा वीडियो जो है करंट अफेयर से पूरे एक साल का है, तो आप लोग उसको देखिए, कवर किया है उसमें मैंने ऐसे सारी चीज़ें। पंचतंत्र पुस्तक के लेखक का नाम क्या है, तो उनका नाम है विष्णु शर्मा, ठीक है। फ्लाइट्स बुक के लेखक कौन है, तो ओल्गा टोकारजुक हैं फ्लाइट्स बुक के लेखक। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था इंद्रधनुष योजना किससे संबंधित है, तो ये वैक्सीनेशन से संबंधित है, मिशन इंद्रधनुष। गूगल के अक्टूबर 2020 तक सीईओ का नाम पूछा गया तो सुंदर पिचाई जो है सीईओ हैं, ठीक है। दिल्ली से दौलताबाद राजधानी को किसने प्रस्थापित किया था, यहाँ पे प्रस्थापित होगा, प्रस्थापित किया था तो यह मोहम्मद बिन तुगलक ने प्रस्थापित किया था, ठीक है। दिल्ली से दौलताबाद राजधानी ले गया था अपनी। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था इंडिया ने पांच फेज में कौन से अपना देश राफेल विमान खरीदा है, तो वो फ्रांस है, ठीक है। फ्रांस से राफेल विमान लिया है इंडिया ने। लाइव स्टॉक सेंसस जो है कब हुआ था, तो उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट आया था एनएसडी यानी कि नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के वर्तमान चेयरमैन कौन है, तो परेश रावल। इसका भी, इसको भी मैंने करंट अफेयर में कराया, तो आप लोग यहाँ से इसको देख सकते हैं, ठीक है। आई बटन है, यहाँ से जाके करंट अफेयर देख सकते हैं। पूरे एक साल का मैंने कवर कराया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। केदारनाथ मंदिर कौन से राज्य में स्थित है, तो उत्तराखंड राज्य में स्थित है। मैकमोहन रेखा कौन से दो देशों के बीच की सीमा रेखा का नाम है, तो भारत और चीन, ठीक है। राज्यसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे राज्यसभा के प्रथम अध्यक्ष। एंड इमेजन ऑफ पुस्तक के लेखक कौन है, ठीक है। And of end of imagine के पुस्तक के लेखक का नाम है तो अरुंधति राय जो है एंड ऑफ इमेजन के पुस्तक के लेखक हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन आता बंगाल विभाजन, और इसमें चार ऑप्शन दिए थे, ठीक है। चार ऑप्शन उनके चारों के डेट दिए गए थे, इसमें मिलाना था कि कौन किससे संबंधित। तो बंगाल विभाजन जो है 1905 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट उसी में था नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, तो ये 1920 ईस्वी में हुआ था। एक आया था चंपारण आंदोलन जो कि 1917 में हुआ था, और सैन्य विद्रोह आया था उन्नीस सौ अठारह सौ सत्तावन में। तो इसमें देखिए अब चारों के अगर आपको एग्जैक्ट डेट पता होंगे तभी ऑप्शन क्वेश्चन जो है निकल पाएगा। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, आप लोग तैयार करके जाइए, बिल्कुल पूरा जो पढ़िए टॉपिक वो पूरा पढ़ के जाइएगा। अगला क्वेश्चन आया था होयसल की राजधानी कहाँ पर थी? तो होयसल की राजधानी जो है वो द्वार समुद्र में, इसका नाम, इसका आधुनिक नाम है हलेविड, ठीक है, यहाँ पर थी होयसल की राजधानी। अब ये कहाँ पड़ता है वर्तमान में? तो कर्नाटक राज्य में पड़ता है, कर्नाटक के बेलूर के पास, ठीक है। भारत रत्न से संबंधित एक प्रश्न आया था, भारत रत्न से संबंधित एक प्रश्न आया था तो भी देख के जाइएगा, ठीक है। रिएक्टिव गैस से संबंधित एक प्रश्न आया था, तो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव गैस अगर देखा जाए ऐसे तो ऑक्सीजन होती है, ठीक है। अब उसमें ऑप्शन में कौन दिया गया था उस हिसाब से ये ऑप्शन के लायक था क्वेश्चन। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि इंडिया के प्रेसिडेंट है जो किस आर्टिकल में है, तो इंडिया के प्रेसिडेंट जो है आर्टिकल बावन में होते हैं, ठीक है, आर्टिकल बावन में। रिपीटेड क्वेश्चन इसके पहले बहुत बार पूछा जा चुका है। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, आप लोग तैयार इसको करके जाइएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन ये आया था, मैकमोहन रेखा कौन से दो देशों के बीच की सीमा रेखा का नाम है? तो भारत और चीन के बीच की नाम है मैकमोहन रेखा, ठीक है। भारत और पाकिस्तान की सीमा रेखा का नाम है रेड क्लिफ रेखा। तो इस तरीके से केदारनाथ मंदिर पूछा गया कहाँ पे, तो उत्तराखंड में है, ठीक है। तो ये तो ओवरऑल आज के सेशन जिसमें महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे शिफ्ट फर्स्ट के। तो अगर सेशन पसंद आया तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को और शेयर भी करिए अपने दोस्तों में। Thank you. तो आज के सेकंड शिफ्ट में दस फरवरी में आया था कि शोषण के विरुद्ध अधिकार किस अनुच्छेद में वर्णन है, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो ये जो है अनुच्छेद तेईस और चौबीस में वर्णन है, ठीक है, शोषण के विरुद्ध अधिकार। अब ये क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन इसके पहले भी पूछा गया है, तो रिपीटेड क्वेश्चन आ रहे हैं इस तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, नेपाल देश से कौन सा भारतीय राज्य स्पर्श नहीं करता, ठीक है, क्वेश्चन में पूछा गया था कि स्पर्श नहीं करता है नेपाल से कौन सा भारतीय राज्य। अब ये भी क्वेश्चन रिपीट, इसके पहले भी ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो इसमें मैं बता रहा हूँ कि कौन-कौन राज्य जो है स्पर्श करता है, टच करता है नेपाल को। तो उसमें है उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, ठीक है, बिहार है, पश्चिम बंगाल है और सिक्किम है। ये इतने राज्य जो है, टोटल पाँच राज्य जो है टच करते हैं। बाकी इसके अलावा अगर कोई ऑप्शन में होगा तो वही आंसर जो है सही हो जाएगा इसका। और अगर आपको फेज फर्स्ट का वीडियो चाहिए जीके के एक भी एक ही वीडियो में, तो आप लोग उसको देखिए, उसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। फेज सेकंड का भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, तो उसका भी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में, तो आप लोग देखिए, फोर्थ फेज वालों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और फेज थर्ड का जैसे ही पेपर समाप्त होता है उसके शाम को मैं जो है इसका फेज थर्ड का पूरा एक वीडियो में पूरा लगभग एक हज़ार प्लस क्वेश्चन का जीके का सेट दे दूंगा मैं, तो आप लोग उसको देखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आज पूछा गया था, कोबोल की फुल फॉर्म आई थी, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, इसके पहले भी पूछा जा चुका है। कोबोल की फुल फॉर्म होती है कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज।
और अगला क्वेश्चन आया था, गांधी जी को किस स्टेशन से बाहर फेंका गया था, ठीक है। गांधी जी से संबंधित एक क्वेश्चन है, तो गांधी जी से संबंधित मैंने एक वीडियो बनाया जिसमें सेवेंटी प्लस क्वेश्चन है, तो आप लोग यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। उसमें जो है सारे कवर किए हुए हैं मैंने गांधी जी से रिलेटेड क्वेश्चन। तो ये जो इन्हें फेंका गया था उस स्टेशन का नाम था पीटर मारिजबर्ग, मैरिजबर्ग स्टेशन, ठीक है। पीटर मैरिजबर्ग स्टेशन था जहाँ से गांधी जी को बाहर फेंक दिया गया था स्टेशन से। तो ये जो है कहाँ पड़ता है ये अब अगली बार पूछा जा सकता है, तो साउथ अफ्रीका में पड़ता है स्टेशन। और कब फेंका गया था, तो सात जून, सात जून अट्ठारह सौ तिरानवे ईस्वी को फेंका गया था, ठीक है। तो ये भी चीज़ें आपको याद रखनी है, ये भी पूछा जा सकता है क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आया था कॉमनवेल्थ गेम्स का इक्कीसवां संस्करण कहाँ पर हुआ था? तो कॉमनवेल्थ गेम का इक्कीसवां संस्करण जो हुआ था ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट सिटी में हुआ था, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट सिटी में कॉमनवेल्थ इक्कीसवां संस्करण हुआ था। एक क्वेश्चन स्वच्छ भारत अभियान से रिलेटेड आया था, एग्जैक्ट क्वेश्चन बच्चे नहीं बता पाए, तो इसमें जो आप जान लीजिए इसकी स्टार्टिंग हुई थी 2 अक्टूबर 2014 से, ठीक है। गांधी जयंती होती है 2 अक्टूबर के दिन, तो उस दिन से स्वच्छ भारत अभियान स्टार्ट किया गया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा। गोदान पुस्तक के लेखक का नाम पूछा गया, तो गोदान पुस्तक के लेखक का नाम है मुंशी प्रेमचंद्र, ठीक है। इसके लेखक हैं मुंशी प्रेमचंद्र। बार्क के फाउंडर पूछा गया, बार्क के संस्थापक कौन है, तो बार्क के संस्थापक डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा, ठीक है, या होमी जे भाभा इन्हें कहा जाता है। अब बार्क के बारे में कुछ पॉइंट जो है देख लेते हैं। बार्क की स्थापना हुई थी 3 जनवरी उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को, ठीक है, क्योंकि बार्क से क्वेश्चन बनते हैं। बार्क का फुल फॉर्म होता है, इसके ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, ठीक है। बार्क के जो है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो ट्राम्बे में हेडक्वार्टर इसका। ट्राम्बे कहाँ पर है, तो महाराष्ट्र में पड़ता है ट्राम्बे, वहाँ पे इसका हेडक्वार्टर है। ये चीज़ें आपको याद रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, मलेरिया के परजीवी या प्रोटोजोआ का नाम क्या है, तो प्लाज्मोडियम होता है मलेरिया के प्रोटोजोआ का नाम। गोलमेज सम्मेलन में तीनों संस्करण में किसने भाग लिया था, मतलब तीनों में कौ, कौन गए थे, तो वो थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी, जो तीनों में भाग लिए थे, ठीक है। धारा 144 से क्वेश्चन आया था, तो धारा 144 जो है किसके लिए होता है, तो ये शांति कायम करने के लिए होता है, किसी आपात स्थिति से बचने के लिए धारा 144 लगा लगाया जाता है। और इसमें क्या होता है, इलाके में चार व्यक्ति एक साथ नहीं खड़े हो सकते कहीं सामाजिक जगह पर, ठीक है। तो ये धारा 144 होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, जीएसटी की दर की सीरीज पूछा गया था कि इनमें से कौन सा क्रम जो है वो जीएसटी के दर को दर्शाता है। अब उसमें चार चारों ऑप्शन में इस तरीके से दिए गए थे, ठीक है। एक में दिया गया था जीरो परसेंट, पाँच परसेंट, बारह परसेंट, अट्ठारह परसेंट और अट्ठाईस परसेंट। दूसरे में दिया गया था बारह परसेंट, पाँच परसेंट, अट्ठाईस परसेंट, अट्ठारह, इस तरीके से मतलब दिखाना। तो इसमें जीएसटी की जो दर होती है सीरीज में, ये होता है इसका दर, ठीक है।
पाँच पर जीरो परसेंट, पाँच परसेंट, फिर बारह, फिर अट्ठारह, फिर अट्ठाईस, इस तरीके से, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, जीएसटी की दरें हैं। और जीएसटी के बारे में क्वेश्चन जो है शिफ्ट फर्स्ट में भी पूछा गया है, तो जीएसटी इंपॉर्टेंट, आप लोग जीएसटी पढ़ पढ़ के जाइए। जीएसटी का फुल फॉर्म होता है गुड्स एंड सर्विस टैक्स, ठीक है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स होता है इसका फुल फॉर्म, ये भी पूछा गया है क्वेश्चन, ठीक है। जीएसटी जीएसटी कौन सा जो है ये टैक्स है, तो ये इनडायरेक्ट टैक्स है, ठीक है, अप्रत्यक्ष कर, इनडायरेक्ट टैक्स होता है जीएसटी, ठीक है। ये लागू कब हुआ था इंडिया में, तो एक जुलाई 2017 को ये लागू किया गया था। क्वेश्चन सुबह इसका कथन के रूप में आया था, ठीक है। इसके बारे में चार ऑप्शन दिए गए थे, उसमें पूछा था कौन सा सही नहीं है इसके बारे में। तो क्वेश्चन इस तरीके से कथन कारक पूछा जा रहा है, इसका मतलब कि आप कोई भी टॉपिक पढ़िए तो उसको डिटेल में पढ़ के जाइए, ठीक है। जीएसटी सबसे पहला कौन सा देश था जिसने जो है अपने यहाँ लागू किया था, तो वो था फ्रांस। फ्रांस देश सबसे पहले लागू किया था अपने देश में जीएसटी। तो ये था जीएसटी के बारे में, और इसके बारे में पढ़ के जाइएगा। गेटवे ऑफ इंडिया का वास्तुकार पूछा गया है। गेटवे ऑफ इंडिया का वास्तुकार का नाम था जॉर्ज विटेट, ठीक है। ये ब्रिटिश वास्तुकार था, इसने गेटवे ऑफ इंडिया को निर्माण करने के लिए उसका स्ट्रक्चर दिया था। और गेटवे ऑफ इंडिया किसके खुशी में इसको जो है बनाया गया था, तो इंग्लैंड के जॉर्ज पंचम और क्वीन मैरी आए थे 1911 ईस्वी में, तो इसका निर्माण कार्य शुरुआत उनकी स्वागत में किया गया था, ठीक है। गेटवे ऑफ इंडिया जो है कहाँ पर है, तो मुंबई में है, मुंबई महाराष्ट्र, ठीक है। सुबह के पेपर में यही पूछा गया था फर्स्ट शिफ्ट में कि इसका किसके स्वागत में बनाया गया था। और इसी समय जो है दिल्ली और कलकत्ता, भारत की राजधानी कलकत्ता को दिल्ली लाया गया था, ठीक, कलकत्ता से दिल्ली लाया गया था 1911-12 में, जब ये जॉर्ज पंचम आए थे। तो ये सारी चीज़ें उस समय हुई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आया था 2019 में कॉटन प्रोडक्शन में अग्रणी राज्य कौन सा है, तो 2019 में गुजरात था, ठीक है, आंसर इसका गुजरात हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था भारतीय संविधान पूर्ण रूप से कब लागू हुआ, तो भारतीय संविधान जो 26 जनवरी 1950 को पूर्ण रूप से लागू हुआ था, ठीक है। बनकर कब तैयार हुआ, तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर यह तैयार हो गया था भारत का संविधान, ठीक है। भारत का संविधान जो विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है, यह भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। संविधान से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, आप लोग संविधान से संबंधित चीज़ें पढ़ के जाइए डिटेल में। अगला क्वेश्चन पूछा गया था भाखड़ा नांगल बांध जो है किस राज्य में स्थित है, तो भाखड़ा नांगल बांध जो हिमाचल प्रदेश में स्थित है और ये किस नदी पर है ये भी जान लीजिए, तो ये सतलुज नदी पर स्थित है, ठीक है, भाखड़ा नांगल बांध, इसके बारे में आज पूछा गया था। एक क्वेश्चन आया था महिलाओं और बच्चों को ढूंढने के लिए कौन सी योजना चलाया गया था, ठीक, कौन सा अभियान चलाया गया था, तो ये सब आप पढ़ के जाइएगा योजना से संबंधित, इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन नेशनल हाईवे से आया था, ठीक है, क्वेश्चन पता नहीं इसलिए मैं बता दे रहा टॉपिक कि इससे क्वेश्चन पूछा गया था।
एक क्वेश्चन आया था ऑपरेटिंग सिस्टम इनमें से कौन सा नहीं है, ठीक, कंप्यूटर से संबंधित ऑपरेटिंग सिस्टम से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो भी आप लोग पढ़ के जाइएगा कि ऑपरेटिंग सिस्टम इनमें से कौन सा नहीं होता है या होते हैं, कितने होते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन आया था इनमें से कौन सा संयुक्त राष्ट्र का अध्यक्ष नहीं बनता बना है, तो ये ऑप्शन से हो सकता है, ठीक है। इसमें ऑप्शन में अगर जिस तरीके से हो तो आप लोग आ, कम से कम प्रथम इसके राष्ट्र के अध्यक्ष और इसमें वर्तमान जो अध्यक्ष हैं संयुक्त राष्ट्र के, तो ये आप लोग पढ़ के जरूर जाइए, तो इससे क्वेश्चन आज आ सकता है, अब आप लोग जानेंगे तभी इसका हो पाएगा, ठीक है। वर्तमान अध्यक्ष इसके जो उनका नाम है Antonio Guterres. Miss Universe related एक क्वेश्चन आया था, ठीक है, तो मैं जो है 2019 के मिस यूनिवर्स के बारे में बता दे रहा हूँ। 2019 की मिस यूनिवर्स जो बनी थी उनका नाम है जोजी बिनी टुंजी, जोजी बिनी टुंजी नाम है उनका, जो मिस यूनिवर्स 2019 बनी थी, ठीक है। 2018 की बात कर लें तो 2018 में जो मिस यूनिवर्स बने थी उनका नाम था Catriona Gray, Catriona Gray, Catriona Gray नाम था जो 2018 में बनी थी, ठीक है, ग्रे। तो ये चीज़ें हैं जो करंट अफेयर से पूछी जा रही हैं। एक अगला क्वेश्चन आया था जीव विज्ञान से कि पौधे की पत्तियां जो हैं वो हरी क्यों होती हैं, ठीक है, ग्रीन क्यों होती हैं पौधे की पत्तियां, पेड़ पौधों की पत्तियां, तो वो होती हैं क्लोरोफिल के कारण, क्लोरोफिल के कारण जो है पौधे की पत्तियां हरी होती हैं। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो ये थे आज के सेकंड शिफ्ट के 10 फरवरी के। अगर सेशन पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें अपने दोस्तों में, ठीक है। तो आपको टॉपिक इसमें पढ़ के जाना है, आधुनिक भारत पढ़ लीजिए, गांधी जी से संबंधित पढ़ लीजिए, ठीक है, मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ के जाइए, गांधी से पढ़ के जाइए, कांग्रेस से पढ़ के जाइए, ठीक है। इसके बाद संस्था जो है उससे पढ़ के जाइए, और जो मेन मेन बुक्स के अथर हैं उनके पढ़ के जाइए, ठीक है, अथर के बारे में पढ़ के जाइए, लेखक और उनके जो नाम है उनकी किताबें जो मेन मेन है उसके बारे में, बार्क और इसरो के बारे में पढ़ के जाइए। करंट अफेयर 2016, 17, 18, 19, 20 तक तैयार कर लीजिए, क्योंकि 20 का भी अब पूछने लगे हैं, पहले 20 का नहीं पूछते थे, ठीक है, ठीक है। डैम पढ़ लीजिए और नेशनल पार्क पढ़ लीजिए। एक नेशनल पार्क इसमें पूछा गया था कि Dihang Patkai national park, sorry Dihang Patkai जो है <clears throat> अभ्यारण्य, ये पूछा गया था क्वेश्चन। दिहांग पटकाई अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है, दिहांग पटकाई अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है, ये क्वेश्चन आज के सेकंड शिफ्ट में आया था 10 जनवरी के ट्वेंटी थर्ड नंबर का क्वेश्चन, एक मिनट, ट्वेंटी थर्ड दिहांग पटकाई अभ्यारण्य, तो ये पड़ता है आपका जो है असम में, ठीक है। यही पूछा गया था किस राज्य में है, तो असम में है दिहांग पटकाई अभ्यारण्य। और इसको जो है अभी जुलाई बीस दो हज़ार बीस में अपग्रेड करने का निश्चय लिया असम सरकार ने नेशनल पार्क के रूप में, ठीक है। इसको नेशनल पार्क में तब्दील किया जा रहा है, बदला जा रहा है, तो इसलिए ये चर्चित था क्वेश्चन।
तो इसलिए जो है आप आपके शिफ्ट में सेकंड में पेपर में आ गया, नेशनल पार्क में इसको जो है तब्दील किया जा रहा है असम का। तो दिहांग पटकाई अभ्यारण्य कहाँ असम में है, जो कि अब ये नेशनल पार्क के रूप में जाना जाएगा। तो ये थे आज के कुछ क्वेश्चन। तो आज का सेशन यहीं पर एंड करते हैं। Thank you.
तो पहला क्वेश्चन पूछा गया था आज के सेकंड शिफ्ट में 11 फरवरी में, Indira Gandhi central for atomic research कहाँ पर है? तो ये चेन्नई में स्थित है। चेन्नई कहाँ पर है? तो तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई, ठीक है। वहाँ पे Indira Gandhi centre for atomic research स्थित है। कैबिनेट मिशन कब आया था? नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कैबिनेट मिशन भारत कब आया था? तो 1946 ईस्वी में आया था, ठीक है। यूएनओ के प्रमुख अंग कौन कौन से हैं? तो एक्चुअली क्वेश्चन पूछा गया था कि यूएनओ में जो है प्रमुख अंग कौन सा एक इनमें से नहीं है। ऑप्शन में तीन थे जो थे और एक था जो नहीं था, ठीक है। तो मैं इसमें बता रहा हूँ कि कौन कौन से हैं महत्वपूर्ण। तो पहला है महासभा, दूसरा है सुरक्षा परिषद, तीसरा है आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, चौथा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, पांचवा है न्यास परिषद और छठा है सचिवालय। तो ये मेन प्रमुख अंग हैं यूएनओ के, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र संघ के। इसके अलावा और कोई अंग नहीं है, तो आप लोग इसको ध्यान से पढ़िए। रिपीटेड क्वेश्चन इसके पहले भी पूछा जा चुका है, तो ये याद कर लीजिए, यही छः हैं। इसके अलावा जो भी आएगा वो आपका ऑप्शन में गलत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था बार्क से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा था, तो बार्क के बारे में जान लेते हैं। बार्क का फुल फॉर्म बनता है भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, ठीक है। बार्क स्टेब्लिशमेंट इसको कब स्थापित किया गया था? उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में। इसका हेड ऑफिस ट्राम्बे मुंबई में है, महाराष्ट्र में है, ठीक है। इसके फाउंडर का नाम था होमी जहांगीर भाभा, जो कि कल के पेपर में पूछा गया था। और इसके वर्तमान हेड हैं जो उनका नाम है अजीत कुमार मोहंती। नेक्स्ट क्वेश्चन एक आया था, नया क्वेश्चन है, रत्नावली पुस्तक के लेखक का नाम पूछा गया, तो रत्नावली पुस्तक के लेखक का नाम है हर्ष, ठीक है। हर्ष ने रत्नावली पुस्तक लिखा था। 2019 में मानवाधिकार की थीम क्या थी? थीम पूछा गया है 2019 के मानवाधिकार की, तो youth standing up for human rights मानवाधिकार की थीम थी 2019 की, youth standing up human right, ठीक है। अब ये थीम और दिवस से संबंधित मैंने पूरा एक साल का कराया हुआ, तो आप लोग उसको देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आई बटन पे जो उसमें पूरा है थीम और इसके बाद उसका दिवस भी है। और ये कब मनाया जाता है मानवाधिकार दिवस? तो 10 दिसंबर को हर वर्ष मनाया जाता है, ठीक है, 10 दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, हर्ष चरित्र पुस्तक के लेखक कौन है? तो बाण भट्ट। ये रिपीटेड क्वेश्चन इसके पहले भी पूछा गया है। किसान सम्मान निधि योजना कब से शुरुआत किया गया? तो 24 फरवरी 2019 से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा स्टार्ट किया गया। और ये जो है सम्मान निधि योजना है, इसमें किसानों को 6000 रुपये सालाना दिया जाता है, ठीक है, उनके खाते में डायरेक्ट। तो ये इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया। कोणार्क का मंदिर कहाँ पर है? तो उड़ीसा में है कोणार्क का मंदिर। कोणार्क का ये सूर्य मंदिर है, ठीक है, सूर्य मंदिर है, इसे ब्लैक पैगोडा भी कहते हैं, ब्लैक पैगोडा। ये भी पूछा जाता है कि ब्लैक पैगोडा कहाँ, किस मंदिर को कहते हैं? तो कोणार्क के सूर्य मंदिर को कहते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, कार्ले की बौद्ध गुफाएं किस राज्य में स्थित हैं? तो ये महाराष्ट्र राज्य में स्थित हैं। कोबोल किससे संबंधित? कोबोल से कल क्वेश्चन आया था कि कोबोल का फुल फॉर्म पूछा था, तो कोबोल का फुल फॉर्म होता है कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज, ठीक है। कोबोल किससे संबंधित है? कंप्यूटर लैंग्वेज होता है कोबोल, ठीक है। यूएस ओपन 2020 किस उप विजेता का नाम क्या है? तो उप विजेता उसके नाम है अलेक्जेंडर जेरेव, जो कि
यूएस ओपन 2020 के उप विजेता हैं, ठीक है। तो विनर कौन था, विनर का नाम भी पूछा गया है, तो डोमिनिक थीम विनर थे, ठीक है, डोमिनिक थीम विनर हैं। तो ये दोनों आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था किस राज्य में पांच बार लगातार उप मुख्यमंत्री बनाया गया, तो आंध्र प्रदेश राज्य में बनाया गया, ठीक है। 2019 में पद्म विभूषण किसे प्रदान किया गया, एक्चुअली क्वेश्चन था कि किसे, इनमें से किसे नहीं प्रदान किया गया, तो 2019 में मात्र चार लोगों को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था, तो उनके नाम जान लेते हैं। बाबा साहेब पुरंदर, तीजन बाई, अनिल मणिभाई नायक, इस्माइल उमर गोले, ठीक है। ये जो चार थे इनके जो इनको है दो हज़ार उन्नीस में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। अनैच्छिक क्रिया को निम्नलिखित में से कौन नियंत्रित करता है, तो अनैच्छिक क्रिया को निम्नलिखित में से मेडुला नियंत्रित करता है, जो कि ब्रेन में होता है, ठीक है। निम्नलिखित में से किसको गोल्डन फाइबर कहा जाता है, तो गोल्डन फाइबर जो है जूट को कहा जाता है गोल्डन फाइबर, ठीक है। निम्नलिखित में से अंग्रेजों ने पहली बार किस एक्ट के तहत चुनाव करवाया था इंडिया में, ठीक है, तो इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ बानवे तहत भारत में फर्स्ट टाइम चुनाव हुआ था। अगला क्वेश्चन पूछा गया था निम्नलिखित में से बजट किस अनुच्छेद में वर्णन है, तो ये अनुच्छेद 112 में वर्णन है, ठीक है। Budget United Nation High Commission कब बना, तो ये 1950 दिसंबर 1950 में इसकी स्थापना की गई। क्रिप्स मिशन कब आया था भारत, ये पूछा गया क्वेश्चन, तो ये 1942 में आया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से करनाल किला किस राज्य में स्थित है, चंडीगढ़ और दिल्ली के बीच राज्य में बीच में स्थित है, तो ये चंडीगढ़ ही ऑप्शन इसमें सही होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था गोबर धन योजना कब शुरुआत किया गया, 2018 और 19 के बजट से स्टार्ट किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था निम्नलिखित में से सोनार का यूज किसमें किया जाता है, तो सोनार का यूज जो है समुद्र की गहराई मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। सलाल परियोजना किस नदी पर स्थित है, तो सलाल परियोजना जो है चिनाब नदी पर स्थित है, चिनाब नदी का जम्मू कश्मीर में सलाल परियोजना स्थित है, ठीक है। ट्रिप्सिन कहाँ प्रोड्यूस होता है, तो यह पेनक्रियाज में प्रोड्यूस होता है, ठीक है। यह क्वेश्चन पूछा गया था। अगला क्वेश्चन पूछा गया था maximum capacity storage in computer से रिलेटेड क्वेश्चन था, इसको आप लोग देख के जाइएगा, ठीक है। मनी को कौन रेगुलेट से रेगुलेट करता है, इससे संबंधित क्वेश्चन था। एक क्वेश्चन आरबीआई के मौद्रीकरण से संबंधित था, ठीक है, और एक क्वेश्चन था अठारह सौ सत्तावन से संबंधित प्रश्न। तो ये सारी चीज़ें आप लोग पढ़ के जाइएगा, अठारह सौ सत्तावन हुआ, आरबीआई हुआ और मैक्सिमम कैपेसिटी से संबंधित, ठीक है। तो ये थे सेकंड शिफ्ट के। आप देखते हैं हम लोग फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन को। तो फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन के लिए ऊपर चलते हैं, ये है सेकंड, इसके बाद फर्स्ट शिफ्ट आएगा, ठीक है। ये यहाँ से फर्स्ट शिफ्ट के देखते हैं अब। तो पृथ्वी टू मिसाइल पूछा गया था फर्स्ट शिफ्ट के 11 फरवरी में, पृथ्वी टू मिसाइल किस प्रकार की मिसाइल है, तो बैलिस्टिक मिसाइल होती है। यूएनओ के चिन्ह में जैतून का सिंबल जो है किसका प्रतीक होता है, तो ये शांति का प्रतीक होता है, ठीक है। यूएनओ के चिन्ह में एक जैतून का सिंबल है, तो वो किसका प्रतीक है, शांति का प्रतीक है। मुगल वंश के अंतिम बादशाह का नाम पूछा गया तो बहादुर शाह जफर थे, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आया था सब्सिडरी अलायंस किसने इंट्रोड्यूस किया भारत में? तो लॉर्ड वेलेजली था जिसने इंट्रोड्यूस किया था। भारत के पड़ोसी देशों में किस देश का राष्ट्रीय खेल हॉकी है? तो पाकिस्तान का राष्ट्रीय खेल हॉकी, ठीक है। फोर्ब्स 2020 में सबसे अमीर एथलीट महिला का नाम क्या है? तो नाओमी ओसाका है सबसे अमीर एथलीट महिला। अगला क्वेश्चन आया था कालबेलिया लोक नृत्य किस राज्य से संबंधित? तो राजस्थान राज्य से संबंधित। राजस्थान का एक और है घूमर, तो ये दोनों नृत्य जो है इंपॉर्टेंट, आप लोग इसको याद रखिएगा, कालबेलिया नृत्य जो है और घूमर नृत्य, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था बाह्य हिमालय किसको कहा जाता है? तो बाह्य हिमालय बाहरी हिमालय को शिवालिक को कहते हैं, ठीक है, शिवालिक हिमालय। वी आर का फुल फॉर्म पूछा था, तो वी आर का फुल फॉर्म होता है वर्चुअल रियलिटी, ठीक है, वर्चुअल रियलिटी वी आर का फुल फॉर्म होता है। समान अणुओं के बीच लगने वाले बल को क्या कहते हैं? तो सहसंजक बल कहा जाता है समान अणुओं के बीच। शक्ति का एसआई मात्रक क्या है? तो शक्ति का एसआई मात्रक वाट होता है, ठीक है। आसियान की समिति कहाँ पर हुई थी? थाईलैंड में हुई थी 2020 आसियान समिति, ठीक है, 2019। जल्लीकट्टू किस राज्य से संबंधित है? तो तमिलनाडु राज्य में जल्लीकट्टू होता है, इसको बैन कर दिया गया था। इंडिया की पहली इंजन रहित ट्रेन, मतलब इंजन लेस ट्रेन कौन सी है? तो उसका नाम वंदे भारत एक्सप्रेस या ट्रेन 18, ठीक है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह के ट्राइब्स का नाम पूछा गया था, तो सेंटिलेज, सेंटिलीज अंडमान निकोबार द्वीप की ट्राइब का नाम है, ठीक है। प्रथम भारतीय महिला जिसने ओलंपिक कमेटी को ज्वाइन किया उनका नाम क्या है? तो नीता अंबानी, जिन्होंने ओलंपिक कमेटी को ज्वाइन किया वो प्रथम भारतीय महिला बनी है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए कब बना? तो 2017 में बना, ठीक है। आंसर ये क्वेश्चन आया था 11 फरवरी के फर्स्ट शिफ्ट में। अंतरिम वित्त मंत्री भारत के पूछे गए थे तो पीयूष गोयल थे उस समय। राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस 24 दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन आया था भारत के वर्तमान वित्त मंत्री का नाम भी पूछा गया था, तो निर्मला सीतारमण है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था अठारह सौ अठारहवां एशियन गेम्स संस्करण, ठीक है, यहाँ पे संस्थान नहीं होगा। एशियन गेम्स का अठारहवां संस्करण किसके बीच होता है? तो जकार्ता में पालेमबर्ग में होता है, पालेमबर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है अंडमान निकोबार द्वीप का सबसे ज्वलंत ज्वालामुखी नाम क्या है? तो बैरन, ठीक है, बैरन सबसे ज्वलंत ज्वालामुखी द्वीप है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था विलय नीति किसने लागू किया था? तो डलहौजी द्वारा विलय नीति को लागू किया गया था। चंद्रमा कितने दिनों में अपनी धुरी के चक्कर लगाता है? तो सत्ताईस दशमलव तीन दिन में धुरी के अपने चक्कर लगा देता है, ठीक है। वर्नाकुलर एक्ट किस का संबंध किससे है? तो समाचार पत्र को दबाने के लिए वर्नाकुलर एक्ट जो है लाया गया था और ये लॉर्ड लिटन के साथ समय आया था, ठीक है, लॉर्ड लिटन के समय वर्नाकुलर एक्ट आया था। स्वयं योजना किससे संबंधित है? ऑनलाइन शिक्षा से संबंधित है। पीली क्रांति किससे संबंधित है? तिलहन उत्पादन से संबंधित है पीली क्रांति, ठीक है। निष्ठा स्कीम किस राज्य द्वारा सबसे पहले अपनाया गया? तो आंध्र प्रदेश द्वारा अपनाया गया, जो कि ये भारत केंद्र सरकार द्वारा चलाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था यूएनईपी के स्थापित कब किया गया? तो उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में यूएनईपी स्थापित किया गया था, ठीक है। यूएनईपी का फुल फॉर्म होता है यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंटल प्रोग्राम। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया था। एक क्वेश्चन कुमार मंगलम कमेटी से संबंधित था, तो आप लोग इसको भी पढ़ के जाएगा।
तो ये तो ओवरऑल सेशन 11 फरवरी के फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट के, जिसमें लगभग 60 प्लस क्वेश्चन थे, जिसका सॉल्यूशन देखा गया। और तो 2019 और 20, अब 20 के भी करंट अफेयर पूछने लगे तो आप लोग उसको भी पढ़ के जाइएगा। और आज का सेशन यहाँ पर एंड करते हैं। अगर समझ में आया, पसंद आया तो लाइक करिए, शेयर करिए दोस्त, दोस्तों में, और सब्सक्राइब भी कर लीजिए चैनल को, ठीक है। तो thank you.
क्वेश्चन आज के 12 फरवरी में पूछा गया था कि स्पेस एक्स के सीईओ का नाम पूछा गया था, तो उनका नाम है एलन मस्क, ठीक है। एलन मस्क जो है स्पेस एक्स के सीईओ हैं और ये अभी जो है टॉप लिस्ट में आ गए हैं सबसे अमीर व्यक्ति में। इन्होंने जेफ बेजोस का स्थान ले लिया है, जो बेजोस के पहले टॉप लिस्ट पर थे, ठीक है। तो इनसे संबंधित क्वेश्चन पूछा गया और इंटरनेशनल अर्बन डे पूछा गया है, तो ये इकतीस अक्टूबर को हर वर्ष मनाया जाता है, ठीक है। इब्ने बतूता कहाँ से आया था? तो ये मोरक्को देश से आया था, अफ्रीका कॉन्टिनेंट से, ठीक है, अफ्रीका महाद्वीप का मोरक्को देश से इब्ने बतूता भारत आया था। ये चौदहवीं शताब्दी में भारत पहुँचा था। ब्रह्मपुत्र नदी कहाँ से निकलती है? तो हिमालय पर्वत से निकलती है ब्रह्मपुत्र नदी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था आईसीसी वर्ल्ड कप 2019 जो है किस देश में आयोजित किया गया था, ठीक है। तो ये 2019 का मेंस जो तो हुआ था पुरुषों वाला, वो इंग्लैंड एंड वेल्स में हुआ था, ठीक है। इंग्लैंड एंड वेल्स में आईसीसी वर्ल्ड कप 2019 आयोजित किया गया था। आईसीसी का फुल फॉर्म बनता है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल और इसमें जो है <clears throat> विजेता इंग्लैंड था, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद रखना है। गांधी इरविन समझौता किस सम्मेलन में, किस सम्मेलन के समय हुआ था, क्वेश्चन इस तरीके। तो गांधी इरविन समझौता जो है वो 1931 में हुआ था, उस समय सेकंड गोल में सम्मेलन चल रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था मयूर सिंहासन किसने लूटा है? तो मयूर सिंहासन जो है नादिर शाह द्वारा लूटा गया था, ये ईरान से आया हुआ था, इसने मयूर सिंहासन को लूटा था। मयूर सिंहासन को एक और नाम से भी कहा जाता है तख्त ए ताउस, ठीक है। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना किससे संबंधित है? रिपीटेड क्वेश्चन है। तो ये फ्री एलपीजी गैस कनेक्शन से संबंधित है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। इसकी स्टार्टिंग डेट है 2016 में स्टार्ट किया गया था। सेकंड लॉ ऑफ न्यूटन, तो F equal to M A को सेकंड लॉ ऑफ न्यूटन कहा जाता है, क्योंकि एग्जाम में आज के पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था मणिपुर का इनमें से कौन सा एक त्यौहार है? तो मणिपुर का त्यौहार जो है वो होता है एक याओ सांग, जो कि बहुत ही प्रसिद्ध त्यौहार है वहाँ मणिपुर का, जो कि इसको डोल यात्रा भी कहा जाता है। तो ये मणिपुर का मेन त्यौहार होता है, ठीक है। साइक्लोन फानी के बारे में पूछा गया था कि ये इसका मतलब क्या है, इस शब्द का मतलब तो स्नैक होता है, सांप, सांप, सर्प, ठीक है। ये कब आया था साइक्लोन फानी? तो 2019 में आया था, ठीक है। इसको बांग्लादेश द्वारा नाम दिया गया था। एशियन डेवलपमेंट बैंक, एशियाई विकास बैंक की स्थापना कब की गई? रिपीटेड क्वेश्चन, इसके पहले बहुत बार डिस्कशन हो चुका है। तो ये उन्नीस सौ छियासठ में किया गया, ठीक है। इसका मुख्यालय मनीला में है, फिलीपींस, और इसके हेड हैं, उनका नाम है मसत सुगुआसाकावा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था इनमें से कौन एक इनपुट डिवाइस है? तो इनपुट डिवाइस पूछा गया था तो उसमें स्कैनर नाम दिया था ऑप्शन में, तो स्कैनर आंसर हो जाएगा।
और अदर इनपुट डिवाइस को जान लेते हैं तो माउस होता है इनपुट डिवाइस, ठीक है, कैमरा भी होता है इनपुट डिवाइस, कीबोर्ड को भी कहते हैं, माइक्रोफोन्स कहते हैं, ठीक है, सारे इनपुट डिवाइस हैं। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया है। भारत के में राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री की अनुपस्थिति में भारत का सर्वोच्च कौन बनेगा? तो होगा वो सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश, ठीक है, राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री की अनुपस्थिति में। आईएलओ की स्थापना पूछी गई तो 1919 ईस्वी में, ठीक है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना 1919 ईस्वी में हुई, हुई थी। और इसका अगर हेडक्वार्टर पूछा जाएगा तो जिनेवा में हेडक्वार्टर है। जिनेवा कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड में। इसके हेड पूछ लिया जाए कि हेड का नाम क्या है तो उनका नाम है अपूर्वा चंद्रा। अपूर्वा चंद्रा इनके हेड हैं आईएलओ के, ठीक है। तो इम्पॉर्टेंट है, इसका पूछा भी जा सकता है क्योंकि स्थापना पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि एक कोशिका जीव क्या होता है, ठीक है। तो एक कोशिका जीव जो कहते हैं जीवाणु के शरीर की एक ही कोशिका बने होते हैं तो उन्हें जो है एक कोशिका जीव कहा जाता है, ठीक है। कोशिका जीव से संबंधित आया था। महाराजा रणजीत सिंह ने अंग्रेजों से किसकी संधि, यहाँ पे संध होती, यहाँ पे संध होगा, किसकी संधि, ठीक है, किसकी संधि की थी? तो अमृतसर की संधि हुई थी महाराजा रणजीत सिंह और अंग्रेजों के बीच, और यह हुआ था 1809 ईस्वी में। और अंग्रेजों की तरफ से चार्ल्स मेटकाफ था, ठीक है, जो जो महाराणा रणजीत सिंह और चार्ल्स मेटकाफ के बीच में 1809 ईस्वी में अमृतसर की संधि की गई थी। रेपो रेट से संबंधित आया था कि कौन जारी करता है, तो आरबीआई जारी करता है, ठीक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है रेपो रेट जारी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था बच्चों के लिए किए गए कार्य से संबंधित नोबेल पुरस्कार 2014 में किसे प्रदान किया गया था, यानी कि इसे शांति पुरस्कार भी कहा जाता है, तो कैलाश सत्यार्थी को दिया गया था जो कि एक भारतीय थे। तो 2014 में इन्हें शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। इनका कार्य किसके लिए दिया गया था? बच्चों के लिए इन्होंने बहुत सारे कार्य किए थे कल्याणकारी। तो इस तरीके से क्वेश्चन आया। डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर पूछा गया तो जिनेवा में है डब्ल्यू एच ओ का headquarter. One picogram is equal to कितने माइक्रोग्राम के बराबर, तो टेन की पावर माइनस सिक्स पिको माइक्रोग्राम होता है सर, ठीक है। One picogram is equal to ten the power minus six microgram होता है। निम्न में से इनमें से कौन एक, एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होता है, तो उनमें ऑप्शन दिया गया था एम एस ऑफिस, तो M S office operating system नहीं होता है, जब बल्कि ये जो है एक प्रोग्राम होता है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक प्रोग्राम होता है, ये जो है ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होता है, ठीक है। माइक ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो मैक ओएस होता है, विंडोज होता है, सारे ऑपरेटिंग सिस्टम है। साइमन कमीशन में कौन शामिल नहीं था, तो उनमें कोई भी भारतीय शामिल नहीं था, तो उसमें ऑप्शन में भारतीय का नाम दिया था, तो वही आंसर इसमें हो जाएगा। साइमन कमीशन कब आया था, तो यह आया था 1927 ईस्वी में, ठीक है, जिसमें लाला लाजपत राय ने बहुत जोर शोर से जोर शोर से इसका विरोध किया था, जिसका जिनकी जो है लाठी चार्ज में इनके बाद इनकी मृत्यु भी हो गई थी। और इसमें टोटल सात कैंडिडेट्स थे जो कि सारे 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 अंग्रेज थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, इसरो ने 2017 में कितनी सैटेलाइट मैक्सिमम भेजी थी? तो 117 सैटेलाइट भेजी थी, ठीक है। तो तो जिसका भी रिकॉर्ड टूट गया है और उसका इसका रिकॉर्ड तोड़ने वाले एलन मस्क के स्पेसएक्स कंपनी है जिन्होंने एक सौ वन फोर्टी थ्री सैटेलाइट भेज दी है। तो ये पूछा गया था आज जो के क्वेश्चन। इसरो की बात करें तो इसरो की राजधानी का सॉरी इसरो का हेडक्वार्टर जो है वो बेंगलुरु में है, ठीक है, बेंगलुरु में है। और इसकी स्थापना हुई थी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को, ठीक है। ये और इसके वर्तमान जो सीईओ या हेड है उनका नाम है के सी वान, के सी वान नाम है उनका। तो ये चीज़ें आपको इसरो के बारे में जाननी चाहिए, ठीक है। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। एक क्वेश्चन आइसोटोप से रिलेटेड आया था तो आप लोग पढ़ के जाइएगा, ठीक है। तो ये इतने सारे क्वेश्चन थे जो कि पूछा गया था। एक क्वेश्चन माउंट से, माउंटेन से आया था, ठीक है। ब्रह्मपुत्र नदी कहाँ निकलती है? हिमालय पर्वत से निकलती है। और एक क्वेश्चन माउंटेन से था तो उसमें श्रेणियाँ थी माउंटेन की और उसमें दिया गया था कि इसमें से कौन सा श्रेणी नहीं है, इस टाइप का क्वेश्चन था, तो आप लोग उसको पढ़ के जाएगा उस तरीके से, ठीक है। मिलान और मैचिंग से संबंधित क्वेश्चन बहुत सारे पूछ रहे हैं। तो ये था ओवरऑल सेशन जिसमें 12 फरवरी के फर्स्ट शिफ्ट का एनालिसिस किया गया। और अगर सेशन पसंद आया तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, ठीक है, और शेयर भी करिए अपने दोस्तों में। Thank you.